Hello everyone, a very good morning to all. कैसे हैं आप सभी? मैं मानकर चल रही हूँ सब लोग एकदम बढ़िया होंगे। मेरा नाम है सिमरन कपूर और एक बार फिर से मैं आप सभी का welcome करती हूँ हमारे engineers wallah चैनल पर। और जैसा आप लोग जानते हैं कि SSC JE के लिए यहाँ पर क्रैश कोर्स चल रहा है और हम लोगों ने कल ही एक नया सब्जेक्ट स्टार्ट किया था। सो मॉर्निंग में हमारी highway engineering की क्लासेस चल रही है और geometric design of highway से हम लोगों ने कल का ये सीरीज को स्टार्ट किया था। आज हम लोग इसी सीरीज को फर्दर आगे कंटिन्यू करेंगे और geometric design of highway का ही टॉपिक हमारा फर्दर आगे कंटिन्यू रहेगा। जैसा आपको मैंने बताया था कि geometric design of highway में भी हमारे बहुत सारे टॉपिक्स हैं जिनके बारे में हमने सीखना है धीरे धीरे। तो अभी हम लोग हाईवे क्रॉस सेक्शनल एलिमेंट्स के बारे में सीख चुके थे। आज की क्लास में हमारा मेनली टारगेट रहने वाला है कि जितने भी डिफरेंट टाइप के साइट डिस्टेंस होते हैं वो हम लोग आज की क्लास में डिस्कस करेंगे। Stopping sight distance, overtaking sight distance, intermediate sight distance, और यहाँ से कैसे क्वेश्चंस पहले एग्जाम में आ रखे हैं या एग्जाम में आ सकते हैं। और इसके बाद हम एक बेसिक इंट्रोडक्शन लेंगे आज की क्लास में हॉरिजॉन्टल अलाइनमेंट का, क्योंकि हॉरिजॉन्टल अलाइनमेंट जो टॉपिक है उसमें बहुत सारे सब टॉपिक्स हैं और बहुत सारे थ्योरेटिकल वन वन मार्क के क्वेश्चन वहां से बनते हैं। ठीक है, तो पहले मुझे एक बार ये बता दीजिए, कल वाली क्लास सब लोग अच्छे से रिवाइज करके आ रहे हैं? कल जो मैंने आपको डाटा बताया था वो आप लोगों ने याद कर लिया था अपने एंड से? मैंने आपको बोला है जितनी वैल्यूज आईआरसी ने दी है, चाहे वो मीडियन की है चाहे वो रोड विड्थ की है, आपको वो सारी आईआरसी की वैल्यूज याद रखनी पड़ेंगी। चाहे वो स्लोप हो गया, कैम्बर हो गया, वो सब अच्छे से रिवाइज साथ साथ करते रहना। ठीक है, चलिए तो आज की क्लास में भी पहले हम लोग थ्योरेटिकल पार्ट डिस्कस करेंगे और उस थ्योरी के बाद जो हमने आज की क्लास में थ्योरी पढ़ी है उसी बेसिस पे आप देखना हम आज लास्ट में जो क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं आपके वो क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे। त-, त-, मतलब आप में से आधे लोग ऐसे होंगे जो highway engineering पहले से पढ़कर आए हैं और कुछ बहुत टाइम बाद पढ़ रहे हैं और कुछ मतलब बिल्कुल नए हैं इस सब्जेक्ट से। अगर आप भी थ्योरेटिकल पार्ट ध्यान से सुनते हो तो लास्ट वाले क्वेश्चंस आप भी सॉल्व कर पाओगे, तो ध्यान से सुनना है। और साथ साथ में आज हम थोड़ा सा मैथमेटिकल जाने वाले हैं, तो फॉर्मूलाज मैं जहां पर भी बताऊंगी उसको साथ साथ लिखते रहना ताकि एट the end जब हम क्वेश्चन सॉल्व करें तो आपको उसमें आसानी हो। तो अभी आप, अ, जैसे आज न्यूमेरिकल सॉल्व करोगे तो फॉर्मूला को देख के क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो और बाद के लिए फॉर्मूला को याद रखने की कोशिश करनी है, क्योंकि आज थोड़ा सा हमारा न्यूमेरिकल पार्ट, अ, कवर होने वाला है। ठीक है, तो आज हमारा सेकेंड लेक्चर है geometric design of highway का। जैसे मैंने आपको बताया कि आज की क्लास में stopping sight distance, overtaking sight distance, intermediate headlight sight distance क्या होता है, कैसे निकालना होता है, इसके बारे में जानेंगे और एक बेसिक इंट्रोडक्शन ले लेंगे कि जब हमारा व्हीकल एक हॉरिजॉन्टल कर्व पे एंटर होता है तो उस पे कौन सी फोर्स लगती है और उस फोर्स के लगने की वजह से क्या प्रॉब्लम हो सकती है, तो उसके बारे में एक छोटा सा जनरल आइडिया हम लोग आज की क्लास में लेंगे। ठीक है, चलिए तो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। स्टार्ट करने से पहले एक बेसिक सा कल की क्लास को हम जल्दी से रिवाइज कर लेते हैं। तो कल की क्लास में हमने पढ़े थे हाईवे क्रॉस सेक्शनल एलिमेंट्स। मुझे वो बताते रहना जो मैं आपसे पूछूंगी, ठीक है। तो कल की क्लास में जो हमने हाईवे क्रॉस सेक्शनल एलिमेंट्स पढ़े थे, हमने वहां पर डिस्कस किया था सबसे पहले पेवमेंट सरफेस करेक्टरिस्टिक, और उसमें हमने फ्रिक्शन के बारे में बात की थी। जल्दी से बताइए, लॉन्गिट्यूडनल कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन की वैल्यू कहां से कहां तक वेरी करती है? लॉन्गिट्यूडनल कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन की वैल्यू, तब तक बाकी लोग भी जुड़ जाएंगे और एक बार हमारा कल का क्लास का एक थोड़ा सा ओवरव्यू है वो रिवाइज हो जाएगा। लॉन्गिट्यूडनल कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन की वैल्यू कहां से कहां तक वेरी करती है? तो एफ अगर हम लॉन्गिट्यूडनल बोले तो वो वेरी करता है 0.35 से 0.40 के बीच में। अगर हम लेटरल कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन की बात करें तो वो 0.15 के बराबर होता है। हमने पढ़ा था पेवमेंट अनइवननेस। पेवमेंट अनइवननेस को कैसे मेजर किया जाता है? With the help of bump integrator. जो बम्प इंटीग्रेटर है वो वैल्यूज को किस फॉर्म में मेजर करता है, किस यूनिट्स में मेजर करता है? तो वो मेजर करता है इन एम एम पर किलोमीटर, बम्प इंटीग्रेटर, ठीक है। फिर हमने देखा था कि इसने जो वर्टिकल अंडुलेशंस मेजर की थी उसको हम इंटरनेशनल रफनेस इंडेक्स से कैसे रिलेट करते हैं। तो आप मुझे बताएंगे यहाँ पर मुझे कौन सा कांस्टेंट लिखना चाहिए? Bump integrator is equals to क्या कांस्टेंट आएगा? रेस टू पावर 1.12 मैं यहाँ मेंशन कर देती हूँ। तो ये मेरा एम एम पर किलोमीटर था और ये मेरा मीटर पर किलोमीटर था, ये हमने देखा था। तीसरा था लाइट रिफ्लेक्टिंग करेक्टरिस्टिक्स। इसके बाद हमने डिस्कस किया था कैम्बर के बारे में या फिर क्रॉस स्लोप के बारे में। तो कैम्बर और क्रॉस स्लोप के लिए आपको एक टेबल याद रखने के लिए बोला था कि ये डिपेंड करता है कि कौन सी पेमेंट है, कैम्बर कितना प्रोवाइड करना है ये डिपेंड करता है आपका पेमेंट कौन सा है, और डिपेंड करता है कि हमारा वहां पर रेनफॉल कैसा हो रहा है, हैवी रेनफॉल हो रहा है या लाइट रेनफॉल हो रहा है। तो यहाँ वैल्यू लिखनी है 630, बिल्कुल सही बताया आपने। तो अब हम अगर सीमेंट कंक्रीट पेमेंट की बात करेंगे, फिर उसके बाद मैम क्वालिटी अगर हम देखें तो बिटुमिन पेमेंट की बात करेंगे, तो पहला सीमेंट कंक्रीट, फिर बिटुमिन, फिर आ जाएगा आपका वाटर बाउंड मैकेडम या फिर ग्रेवल रोड्स, और लास्ट पे आता है आपका अर्दन रोड्स। इस सीरीज में आपको सबसे पहले तो रोड्स का नाम लिख देना है कि कौन कौन से क्वालिटी आपने यहाँ पर सेलेक्ट करी है। फिर आपने हैवी रेनफॉल के लिए वैल्यू लिखी, फिर आपने लाइट रेनफॉल के लिए वैल्यू लिखी। तो यहाँ पर मैंने आपको बताया था, आप इसको इस तरीके से याद रखिए, वन इन में आएंगी सारी वैल्यूज, तो वन इन फिफ्टी, फोर्टी, थर्टी थ्री और ट्वेंटी फाइव, और यहां पर सेम चीज कॉपी हो जाएगी सिक्सटी, फिफ्टी, फोर्टी और थर्टी थ्री। सारी स्लोप हमारी वन इन एन की टर्म में ही हम लोगों को कंसीडर करनी है। फिर हमने इसके बाद हाईवे क्रॉस सेक्शनल एलिमेंट में पढ़ा था मीडियन या सेपरेटर। क्या आप मुझे बता सकते हो आईआरसी ने क्या रिकमेंड किया था? एज पर आईआरसी As per IRC what is the minimum width and what is the maximum width require for median और सेपरेटर? जल्दी से बताएंगे, सेपरेटर या फिर मीडियन के लिए मिनिमम और मैक्सिमम विड्थ आईआरसी ने कितनी बताई थी? मिनिमम विड्थ कितनी थी पहले ये बताएंगे, तीन मीटर और पांच मीटर, ठीक है। तो ये थ्री मीटर होता है और पांच मीटर होता है। फिर हमने डिस्कस किया था कि हमारा अगर सिंगल लेन रोड है, मल्टी लेन रोड है, तो उसकी विड्थ कितनी होनी चाहिए, तो three point seven five metre for the single lane road. अगर डबल लेन रोड है तो उसमें हमारे दो केसेस बन सकते हैं, सेवन मीटर होगा अगर हमने इसमें कोई कर्व नहीं कंसीडर किया है, और सेवन पॉइंट फाइव मीटर होगा अगर आपने कर्व यहाँ पर कंसीडर किया है, है ना। इसी के साथ इंटरमीडिएट लेन की बात करें तो उसकी विड्थ कितनी थी, फाइव पॉइंट फाइव मीटर। और मल्टी लेन पेमेंट में अगर हम मल्टी लेन पेमेंट की बात करें तो वहां पर आपका हर एक लेन की विड्थ कितनी होती है, थ्री पॉइंट फाइव मीटर पर लेन, ये भी हमने कंसीडर किया। फिर इसके बाद हम बात करते हैं नेक्स्ट की, तो ये नंबर ऑफ लेन्स हमने यहाँ पर डिस्कस किया। फिर कर्व देखे थे तो कर्व भी हमारे पास तीन तरह के थे, एक लो कर्व था, एक सेमी बैरियर था और तीसरा बैरियर था, ठीक है। कुछ चीजें यहाँ पर लिख रही हूँ, बाकी आपको कल की क्लास से रिवाइज करनी है। जल्दी से तीनों की हाइट की वैल्यू बता दो, लो कर्व, सेमी बैरियर कर्व और barrier curve. Low, semi barrier और बैरियर कर्व। अरे साइकिल ट्रैक भी है, वो अलग है, इसके बाद आएगा। तो तीनों की वैल्यूज क्या थी हमारे पास, दस सेंटीमीटर, पंद्रह सेंटीमीटर और बीस सेंटीमीटर, ठीक है। ये तीन तरह के कर्व हमने डिस्कस किए थे। इसके अलावा हमने डिस्कस किया था शोल्डर। शोल्डर क्या करता है, इमरजेंसी लेन का काम करता है, और शोल्डर को प्रोवाइड अगर हम लोग करेंगे तो एजेस पे करेंगे। और शोल्डर की विड्थ कितनी बताई थी आपको, शोल्डर की विड्थ कितनी बताई थी बताइए जरा। तो मैंने एक बस ओवरव्यू लिया कि कल की क्लास में हमने ये ये चीजें सीख ली थी, और जिसने कल की क्लास नहीं देखी है तो आप वो रिकॉर्डेड देख लीजिएगा, ठीक है। उसमें हमने ये सारे एलिमेंट्स कवर किए थे। इसके अलावा और भी बहुत सारे एलिमेंट्स थे और उसमें हमने बाकी के जो नाम है वो आपकी कल की क्लास से रिवाइज कर लेना है। क्विक ओवरव्यू लिया हमने कल की क्लास में क्या सीखा था, और मैं देख रही हूँ आप लोगों को चीजें याद भी है तो बहुत अच्छी चीज है। अब हम इसी के बाद शुरू करते हैं हाईवे का जो Geometric Design का नेक्स्ट पार्ट है, ठीक है। ध्यान से सुनना, बहुत ही इंटरेस्टिंग है, जैसे जैसे समझाती जाऊंगी कहीं डाउट आए तो कमेंट सेक्शन में बोल देना। अब जो सेकंड पार्ट है वो है हमारा साइट डिस्टेंस कंसीडरेशन। सबसे पहले मुझे देखना है कि साइट डिस्टेंस क्या होता है। तो साइट डिस्टेंस हमारा सेकंड पार्ट है Geometric Design of Highway का।
साइट डिस्टेंस से क्या पता चल रहा है, मुझे कितना डिस्टेंस दिखाई दे रहा है। साइट डिस्टेंस मतलब मुझे कितना डिस्टेंस दिखाई दे रहा है। अब क्योंकि हम highway engineering की बात कर रहे हैं, हम रोड पर गाड़ी चला रहे होंगे, तो हम उस कंडीशन को अगर कंसीडर करें कि मैं ड्राइवर हूं, मैं गाड़ी चला रही हूं, तो रोड की लेंथ के अलोंग मुझे कितना डिस्टेंस दिखाई दे रहा है उसको हम साइट डिस्टेंस बोल देंगे। बस ध्यान रखना है कि जब हम साइट डिस्टेंस की बात कर रहे हैं तो अगर ये रोड है इस तरीके से, यहाँ पर कंसीडर कर लेते हैं ये एक रोड है, यहाँ पर आप मस्त गाड़ी चला रहे हो अपनी, तो रोड की लेंथ के अलोंग आपको कितना डिस्टेंस क्लियरली दिख रहा है उसको हम साइट डिस्टेंस बोलते हैं, ठीक है। अब ये जो साइट डिस्टेंस होता है ये डिफरेंट टाइप का है, तो मुझे ये पता चल गया डिस्टेंस जो दिखाई देगा रोड की लेंथ के अलोंग या रोड की सेंटर लाइन के अलोंग, उसको साइट डिस्टेंस बोलेंगे। अब साइट डिस्टेंस जो डिफरेंट टाइप के होते हैं, इसमें सबसे पहले तो हम लोग डिस्कस करेंगे अभी की क्लास में stopping sight distance. Stopping sight distance देखिए कुछ नहीं है, बहुत सिंपल डेफिनेशन है। साइट डिस्टेंस का मुझे मतलब पता चल गया कि रोड की लेंथ के अलोंग, अब मैं लेंथ के अलोंग क्यों बोल रही हूँ, ध्यान से देखिएगा। आपकी गाड़ी एक हॉरिजॉन्टल कर्व पे है अभी, ठीक है, आप यहाँ पर गाड़ी चला रहे थे, आप इस पॉइंट पर पहुंचे हो मान लीजिए, जब आप इस पॉइंट पे पहुंचे हो तो यहाँ कोई ऑब्स्ट्रक्शन है वो आपको साइड से दिख जाती है, आपने देखा होगा। आप यहाँ पर होते हो, जब आप मोड़ पर गाड़ी चला रहे होते हो तो आगे वाले मोड़ पे आपको एक कोई गाड़ी अगर आएगी तो आपको साइड से दिख जाती है। तो आपको ये वाला जो डिस्टेंस है इसे अपना साइड डिस्टेंस में कंसीडर नहीं करना है। आपको डिस्टेंस कौन सा लेना है जब भी मैं साइड डिस्टेंस की बात करूंगी कि रोड की लेंथ के अलोंग यहां से यहां तक आपको जो डिस्टेंस दिखाई दे रहा होगा वो आपका साइड डिस्टेंस होगा, ठीक है, ये ध्यान रखना। अब बात आती है कि स्टॉपिंग साइट डिस्टेंस, स्टॉपिंग का मतलब होगा अब मुझे गाड़ी को स्टॉप करना है, गाड़ी को रोकना है। तो अब देखिए मुझे रोड की लेंथ के अलोंग कितना डिस्टेंस क्लियर दिखाई दे कि अगर सामने से कोई गाड़ी आ जाती है या सामने कोई ऑब्स्ट्रक्शन है, सामने कोई पेड़ गिरा हुआ है, तो कितना डिस्टेंस पहले मुझे वो दिखाई दे कि मैं सेफली ब्रेक अप्लाई कर सकूं। ब्रेक अप्लाई करके या मैं अपनी गाड़ी को रोक सकूं या मैं अपनी स्पीड को स्लो कर सकूं। तो मेरा टारगेट ये है कि सामने वाली गाड़ी या सामने वाली ऑब्स्ट्रक्शन से मेरी गाड़ी टकराए ना, एक्सीडेंट ना हो, हेड ऑन कोलिजन ना हो, ठीक है। तो क्या है स्टॉपिंग साइट डिस्टेंस का मतलब क्या हो गया, गाड़ी को सेफली स्टॉप करने के लिए रोड की लेंथ के अलोंग आपको जितना डिस्टेंस क्लियरली दिखाई देना चाहिए उसे बोलेंगे स्टॉपिंग साइट डिस्टेंस। जल्दी आ जाएगा अभी बैच में भी, इसके बाद मेरा सर्वे सब्जेक्ट, ठीक है।
क्लियर हो गया स्टॉपिंग साइट डिस्टेंस क्या होता है? तो स्टॉपिंग साइट डिस्टेंस की डेफिनेशन क्या है? It is the minimum distance visible to a driver ahead to safely stop a vehicle. अगर मुझे सेफली स्टॉप करना है अपने व्हीकल को सफिशिएंट डिस्टेंस पहले, ताकि आगे आने वाली ऑब्स्ट्रक्शन से वहां पर कोलिजन ना हो, तो उस डिस्टेंस को क्या बोलेंगे? स्टॉपिंग साइट डिस्टेंस। अब आईआरसी ने बोला कि जब आप स्टॉपिंग साइट डिस्टेंस निकालोगे तो आपको यहां पर क्या कंसीडर करना है। अब ध्यान से देखिएगा, मान लीजिए ये हमारी गाड़ी यहाँ पर चल रही थी किसी वर्टिकल कर्व पे, ये आपका व्हीकल है, ठीक है, ये व्हीकल है और आपने ऑब्जर्व किया होगा ऐसी जगह पर हमें जब वर्टिकल कर्व पे गाड़ी चलाते हैं तो सफिशिएंट डिस्टेंस पहले हो सकता है हमें सामने वाली ऑब्स्ट्रक्शन ना दिखाई दे। तो हम ये वर्टिकल कर्व चैप्टर में पढ़ेंगे, इस प्रॉब्लम को हम कैसे सॉल्व करते हैं। तो ये ड्राइवर की आई का लेवल हमने यहाँ पर आईआरसी ने बोला कि जब एसएसडी निकालना है, स्टॉपिंग साइट डिस्टेंस को हम एसएसडी बोलेंगे। इसको इसी के अलावा साथ साथ में नॉन पासिंग साइट डिस्टेंस भी बोला जाता है। कहीं लिखा हो नॉन पासिंग साइट डिस्टेंस निकालो, मतलब एसएसडी निकालना है। तो जब आपको एसएसडी कैलकुलेट करना है, आपको क्या मानना है कि जो रोड पर गाड़ी चला रहा है, मतलब ड्राइवर, अगर ड्राइवर की आई का लेवल रोड सरफेस से 1.2 मीटर की हाइट पर है और सामने कोई भी ऑब्स्ट्रक्शन जिसकी हाइट कितनी है रोड सरफेस से 0.15 मीटर है, तो कितना डिस्टेंस पहले ये ड्राइवर सामने वाली ऑब्स्ट्रक्शन को देख पाएगा, कितना डिस्टेंस पहले ये जो ड्राइवर है ये सामने वाली ऑब्स्ट्रक्शन को देख पाएगा। तो ये जो डिस्टेंस है रोड की सेंटर लाइन के अलोंग, उस डिस्टेंस को हम लोग क्या बोलेंगे, उस डिस्टेंस को हम स्टॉपिंग साइट डिस्टेंस बोलेंगे। कि भाई आप यहाँ गाड़ी चला रहे थे, आपकी ड्राइवर की आई का लेवल 1.2 मीटर, सामने कोई ऑब्स्ट्रक्शन है उसकी हाइट 0.15 मीटर। तो ये दो वैल्यूज हैं जो एग्जाम में बार-बार पूछी जाती है। तो कितना डिस्टेंस पहले इस ड्राइवर को ये वाला ऑब्स्ट्रक्शन दिखाई दे ताकि वो सेफली अपनी व्हीकल को स्टॉप कर सके और कोलिजन ना हो, तो उसे हम लोग क्या बोलेंगे, स्टॉपिंग साइट डिस्टेंस। क्लियर है? ठीक है, यहां तक। अब देखिए, अभी मुझे ये दो बातें याद रखनी है यहां पर एग्जाम के लिए, और याद रखना है स्टॉपिंग साइट डिस्टेंस को नॉन पासिंग साइट डिस्टेंस बोला जाता है। अब देखिए, अब मुझे स्टॉपिंग साइट डिस्टेंस को कैलकुलेट करना है। अगर मुझे इसे कैलकुलेट करना है, उसके कैलकुलेशन के लिए हम एक कंडीशन यहाँ पर समझेंगे। देख, ध्यान से देखिएगा। तो देखिए, यहाँ पर आप गाड़ी चला रहे थे, यहाँ पर आप गाड़ी चला रहे थे, मान लीजिए यहाँ पर किसी भी तरीके की कोई ऑब्स्ट्रक्शन थी। अब हम ये कोई भी कंडीशन ले सकते हैं, पर कुछ था।
जब आप गाड़ी चला रहे थे, आप इस पॉइंट पर पहुंचे, आपको सामने वाला ऑब्स्ट्रक्शन थोड़ा सा लाइट लाइट सा मतलब कुछ दिखने लग गया कि कुछ सामने आगे हमें अपनी गाड़ी को रोकना पड़ सकता है। आपने ऑब्जर्व किया होगा जब आप गाड़ी चलाते हो, कुछ डिस्टेंस पहले अगर आगे कुछ लोगों का रश हो या पेड़ गिरा हो या कुछ भी हो, तो आपको एक आइडिया लग जाता है कि कुछ है सामने, शायद गाड़ी रोकनी पड़ सकती है, है ना। तो आप गाड़ी चला रहे थे, आप जैसे यहाँ पर पहुंचे आपको थोड़ा थोड़ा सामने ऑब्स्ट्रक्शन जो है वो दिखने लग गया। तो अब ऑब्स्ट्रक्शन दिखा, अभी मुझे नहीं पता कि गाड़ी रोकनी है या स्लो करनी पड़ेगी, तो आप क्या कर रहे हो, अपनी गाड़ी को चलाते चलाते ये दिख रहा था, आप सोच रहे थे भाई कुछ तो होगा, और आप यहाँ पर पहुंच गए। आपके माइंड में थॉट आ रहे होंगे कि ये हो सकता है, ये हो सकता है, और यहाँ जब आप पहुंचे तो आपको बिल्कुल क्लियर दिख गया कि भाई सामने तो ये है, मुझे ब्रेक अप्लाई करनी पड़ेगी। अब सामने कोई ऑब्स्ट्रक्शन है, उसको देखकर आपने क्या किया कि अब इस वाले पॉइंट पर आपने ब्रेक अप्लाई कर दी, यहाँ पर ब्रेक अप्लाई कर दी। अब मैं भी मानकर चल रही हूं कि जब आपने ब्रेक अप्लाई की और ब्रेक अप्लाई करते ही व्हीकल के व्हील लॉक हो गए, अगर व्हीकल के व्हील लॉक हो गए उसके बाद भी मेरी गाड़ी ने थोड़ा डिस्टेंस कवर किया और फाइनली मेरा व्हीकल स्टॉप हो गया। बताओ गाड़ी स्किड हुई या गाड़ी स्लिप हुई? बताइए, गाड़ी स्किड हुई या फिर गाड़ी स्लिप हुई? इन, इस केस में मैंने यहाँ पर ब्रेक अप्लाई कर दी थी, लेकिन ब्रेक अप्लाई करने के बाद मेरी गाड़ी ने फिर भी कुछ डिस्टेंस कवर किया और फिर वो फाइनली जाकर स्टॉप हुई, तो गाड़ी यहाँ पर स्किड हुई। ये भी हमने कल की क्लास में कवर किया था, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पर क्या हुआ था ma'am, driver see the obstruction, driver ने सामने वाली ऑब्स्ट्रक्शन को देख लिया था। यहाँ पर ऑब्स्ट्रक्शन को देख के उसने रिएक्ट किया। रिएक्ट करना मतलब ये इसने रिएक्शन क्या दिया, ब्रेक पर इसका पैर जाना, मतलब ब्रेक अप्लाई करना, और फाइनली मेरी गाड़ी स्टॉप हो गई। तो टोटल जो इसने डिस्टेंस कवर किया है ना, टोटल जो डिस्टेंस कवर किया है जब इसको ऑब्स्ट्रक्शन दिखाई दी वहां से लेकर जब आपकी गाड़ी फाइनली स्टॉप हुई, इस पूरे डिस्टेंस को क्या बोलते हैं हम लोग, इस पूरे डिस्टेंस को बोलते हैं स्टॉपिंग साइट डिस्टेंस। और ये जो स्टॉपिंग साइट डिस्टेंस होता है ये हमारा दो अलग अलग डिस्टेंस का सम होता है। पहला डिस्टेंस यहां से यहां तक आ जाएगा, इसे हम नाम दे देते हैं D1, बहुत से लोग इसका नाम भी बता रहे हैं, D1 मान लेते हैं, और ये दूसरा डिस्टेंस है D2, ठीक है। जो यहाँ पर D1 distance है इसे हम लोग लैग डिस्टेंस बोलते हैं, जिसको हम देखते हैं अभी कैसे निकालेंगे। और जो D2 distance है इसे हम लोग ब्रेकिंग डिस्टेंस बोलते हैं। D2 distance को ब्रेकिंग डिस्टेंस बोलेंगे। अब ऑब्वियस सी बात है, D1 distance मेरा लैग डिस्टेंस कैसे हुआ?
लैग डिस्टेंस और ब्रेकिंग डिस्टेंस क्यों नाम हुए? देखिए, जब आपने ऑब्स्ट्रक्शन देखी, ऑब्स्ट्रक्शन को देखकर आपने, आपका काम क्या है भाई? हमारा यहाँ पर मेन काम है मुझे अपनी गाड़ी को सेफली पहले ही रोक देना है बिना कोलिजन के। तो रोकने के लिए हमारा पैर ब्रेक पे जाना चाहिए। जब पैर ब्रेक पे जाएगा तो वो उस सामने वाली सिचुएशन के अगेंस्ट हमारा रिएक्शन होगा। तो रिएक्ट मैंने यहाँ पर जाकर किया। उससे पहले पहले क्या था? उससे पहले पहले आपने सिर्फ सामने वाली सिचुएशन को समझने में टाइम लगाया या रिएक्ट करने में टाइम लगाया। तो यहाँ से यहाँ तक आपने जो टाइम लगाया ना, उस टाइम को हम क्या बोलेंगे? Reaction time. ऑब्स्ट्रक्शन को देखने के बाद ब्रेक अप्लाई करने तक इसके बीच में जो टाइम लगा उसको क्या बोलेंगे? Reaction time. तो अगर मैं यहाँ पर कैलकुलेट करना चाहती हूँ कि मेरा लैग डिस्टेंस किसके बराबर होगा, तो मुझे पता है कि speed, velocity is distance upon time. तो डिस्टेंस किसके बराबर हो जाएगा? डिस्टेंस किसके बराबर हो जाएगा? वेलोसिटी इनटू टाइम के बराबर। तो विच इज इक्वल्स टू जो भी इस गाड़ी की स्पीड होगी, अब ध्यान रखिएगा अगर मैं स्मॉल we लिख रही हूं तो यूनिट मीटर पर सेकंड में है, कैपिटल लेटर में लिख रही हूं तो यूनिट किलोमीटर पर आवर में है। तो लैग डिस्टेंस क्या आ जाएगा? Small v into reaction time T R. ठीक है, अब ये रिएक्शन टाइम क्या था? सामने वाली सिचुएशन को देखकर ब्रेक पर पैर जाना, वो हमारा टोटल टाइम लगा रिएक्ट करने में सिचुएशन को। अब ये reaction time driver to driver vary कर सकता है और कभी ये रिएक्शन टाइम जीरो भी हो सकता है। अब रिएक्शन टाइम भाई जीरो कैसे होगा? अब जैसे एकदम से मैं आपको कोई गर्म पानी का ग्लास पकड़वा पकड़ा दूं, है ना, तो आप देखेंगे वो बाहर से पूरा गर्म होगा, आप एकदम से उसे हाथ से छोड़ दोगे, तो वो क्या था? वो रिफ्लेक्स एक्शन था। भाई एकदम से हमें कुछ फील हुआ और उसके अगेंस्ट हमने एक्शन करने में फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड्स भी नहीं लगाए। तो कई बार आप गाड़ी चला रहे होंगे और एकदम से गाड़ी के आगे कुछ आ जाएगा तो आपके पास टाइम नहीं होगा रिएक्ट करने के लिए, तो वो क्या हो जाएगा मैम? रिएक्शन टाइम सिचुएशन के अकॉर्डिंग वेरी कर सकता है। तो रिएक्शन टाइम जो होगा, अब अब हमें तो यहाँ फॉर्मूला बनाना है, आईआरसी ने जो फॉर्मूला बनाना है वो तो ये नहीं मान सकता कि आप कभी दो मान लो, कभी एक ले लो, कभी जीरो ले लो। तो रिएक्शन टाइम उन्होंने क्या कहा, जब आप स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस निकालेंगे तो कितना मानकर चलना है एवरेज, बताओगे क्या? ये आप लोग जानते हो, आप मैक्सिमम लोग इतना जल्दी आंसर दे रहे हो, मुझे लग रहा है मैं थोड़ा आराम से ना पढ़ा रही हूँ। बताइए जरा। 2.5 सेकेंड्स, वेरी गुड। तो रिएक्शन टाइम हमारा किसके बराबर होता है? 2.5 सेकेंड्स के बराबर, जब भी हम स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस निकालेंगे। इस फॉर्मूला में v क्या है? V हमारा स्पीड ऑफ व्हीकल है और व्हीकल की स्पीड हमने किस यूनिट में कंसीडर करी है? यहाँ पर मीटर पर सेकेंड में। अब इसी रिएक्शन टाइम को समझने के लिए एक सवाल यहाँ पर आपका स्टेट एग्जाम्स और SSC JE में पूछा जाता है। रिएक्शन टाइम को निकालने के लिए हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और फेमस थ्योरी पढ़ते हैं, और वो थ्योरी क्या है, कोई उसका नाम जानता है?
इसी रिएक्शन टाइम को निकालने के लिए हम लोग एक थ्योरी यहाँ पर डिस्कस करते हैं और वो है पीव थ्योरी, ठीक है। पीव थ्योरी, P I E V. कोई पूछे रिएक्शन टाइम निकालने के लिए कौन सी थ्योरी है, तो आपका एग्जाम में आंसर क्या होना चाहिए, पीव थ्योरी। यहां से आपको इस पूरी थ्योरी का फुल फॉर्म याद होना चाहिए कि पी क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, आई क्या है, ई क्या है, वी क्या है, ठीक है। तो पीव थ्योरी में पी क्या रिप्रेजेंट करता है, पी होता है परसेप्शन, आई रिप्रेजेंट करता है, आई क्या बताता है, इंटेलेक्शन, ई क्या रिप्रेजेंट करता है, इमोशन, और वी रिप्रेजेंट करता है वोलिशन, ठीक है। सबसे पहली बात तो इस बात को याद रख लीजिएगा, जो स्टेट एग्जाम है, SSC JE है, बहुत बार यहाँ पर आपका इसका फुल फॉर्म पूछा गया है, आसान लगेगा पर पूछा गया है तो आपको ध्यान रखना है। अब ये चारों का मतलब क्या है, देखो कुछ भी नहीं था, इस पूरी थ्योरी से हमने निकाला क्या है, इस पूरी थ्योरी से निकाला है रिएक्शन टाइम। रिएक्शन टाइम क्या होता था कि मैम जब ड्राइवर जो गाड़ी चला रहा है उसको सामने ही ऑब्स्ट्रक्शन दिखी, ब्रेक अप्लाई करने से पहले पहले यहां से यहां तक का जो टोटल टाइम है वो रिएक्शन टाइम आपने निकाला है। यहां पर उसने मान लो ब्रेक अप्लाई कर दी है, ठीक है, ब्रेक अप्लाई कर दी है, इस बीच वाले टाइम को बोलेंगे। तो ये चार चीजें क्या है, सुनना ध्यान से। परसेप्शन का मतलब क्या है, मान लो आप गाड़ी चला रहे हो, अपने आप को इमेजिन कीजिए, आप एक बढ़िया सी गाड़ी चला रहे हो जो भी आपकी फेवरेट कार है। अब आप वो गाड़ी चलाते हुए आपने सामने कोई ऑब्स्ट्रक्शन देखी, जो आपने देखी ऑब्स्ट्रक्शन को देखने का जो टाइम था फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड, वो हो गया परसेप्शन, ठीक है। ऑब्स्ट्रक्शन को देख के मेरे दिमाग में थॉट्स आए कि भाई सामने ये हुआ हो सकता है, ये हुआ हो सकता है, तो जो मेरे दिमाग ने प्रोसेसिंग स्टार्ट की वो हो गया, जो उसके लिए टाइम लगा, जो दिमाग ने प्रोसेसिंग में टाइम लगाया वो टाइम आ गया इंटेलेक्शन टाइम, जो उसने सोचा, ठीक है। तीसरा आया इमोशन। इमोशन का मतलब कि जब मैं अपनी फेवरेट गाड़ी गाड़ी चलाऊंगी तो मैं बहुत खुशी खुशी होकर गाड़ी चलाऊंगी, या हो सकता है कि कोई बहुत गुस्से में गाड़ी चला रहा हो, है ना, उसको अपनी फेवरेट कार नहीं मिली हो। तो इमोशन मतलब यहाँ इमोशन हमारे ब्रेक लगाने के जिस तरीके से हम ब्रेक अप्लाई करेंगे उसको बड़ा अफेक्ट कर देता है। आपने देखा होगा आप गुस्से में गाड़ी चलाएंगे तो आपका ब्रेक लगाने का तरीका एकदम अलग होगा। तो इमोशन जो होंगे वो कौन कंट्रोल कर रहा है, हमारा दिमाग कंट्रोल कर रहा है। तो जब आपने सामने वाली सिचुएशन को देख लिया, माइंड में थॉट गए ये हो सकता है, फिर उसमें इमोशंस भी आए कि हमें ब्रेक कैसे अप्लाई करनी है, और वोलिशन का मतलब है फाइनली रिएक्ट कर देना, ब्रेक पर पैर चला जाना। तो यहाँ पर आपने फाइनल ब्रेक अप्लाई कर दी। तो इन चार स्टेप्स में आपका रिएक्शन टाइम कंप्लीट हो गया।
और मैंने क्या बोला, कई बार रिएक्शन टाइम जीरो भी हो सकता है, है ना। और वो कब हो सकता है, जब कोई इंस्टेंट जैसे रिफ्लेक्स एक्शन, अचानक कोई गाड़ी हमारे सामने आ जाए और हमें फाइनली ब्रेक अप्लाई करनी पड़े। तो पीव थ्योरी में इन चारों का मतलब मैंने यहाँ पर डिफाइन किया है, ये आपको नोट्स में मिल जाएगा, आप लिखना चाहते हो आप वहां से लिख सकते हो। तो perception is the time required for sensation received by eyes या ईयर, जो आपको दिखाई दिया या जो आपको सुनाई दिया। इंटेलेक्शन का मतलब है जो ड्राइवर ने सामने वाली सिचुएशन को अंडरस्टैंड किया, जो समझा। इमोशंस आपको मैंने बता दिए, जो मेंटल डिस्टर्बेंस उसको कंट्रोल करेंगे, ठीक है, हमारे रिएक्शन टाइम को। और वोलिशन का मतलब है जो फाइनल एक्शन है, मतलब ड्राइवर का ब्रेक पर पैर जाना। क्लियर हो गया। अब चलिए अब आगे बात करते हैं, रिएक्शन टाइम के लिए पढ़नी है पीव थ्योरी, और पीव थ्योरी के लिए आपको याद रखना है पी आई ई वी का फुल फॉर्म। आपको याद रखना है एसएसडी निकालते टाइम आपको 2.5 सेकंड्स रिएक्शन टाइम कंसीडर करना है। अब वापस आ जाते हैं यहाँ पर, तो हम लैग डिस्टेंस निकाल देते हैं speed of vehicle into reaction time, ठीक है। यहां से अगर हमारा स्पीड किलोमीटर पर आवर में दिया हो, ध्यान से देखिएगा आप, अभी हमने क्या कैलकुलेट किया, लैग डिस्टेंस। लैग डिस्टेंस को किससे डिनोट किया था, डी वन से। तो लैग डिस्टेंस क्या आ गया, speed of vehicle into reaction time. इस फॉर्मूला में स्पीड किस यूनिट में है, मीटर पर सेकंड में। अगर रिएक्शन टाइम नहीं दिया हो तो कितना लेना है, 2.5 सेकंड्स लेना है। अगर अब मैं यहाँ वैल्यूज ये सारी पुट कर देती हूँ तो स्पीड किस में आएगी मैम, मीटर पर सेकंड में आएगी। रिएक्शन टाइम किस यूनिट में था, सेकंड में था, तो इसको कैंसिल कर देती हूँ। क्या मैं बोल सकती हूँ यहाँ से डिस्टेंस मीटर में आ रहा है, यस और नो? क्या मैं बोल सकती हूँ इस फॉर्मूला से डिस्टेंस मीटर में आएगा, बताइए जरा, है ना। अगर यहाँ से डिस्टेंस मीटर में आएगा, अगर मुझे स्पीड किलोमीटर पर आवर में दी है, स्पीड किलोमीटर पर आवर में दी है, तो मुझे उसको मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट करना पड़ेगा। फाइव बाई एटीन से भी मल्टीप्लाई कर सकते हो या पॉइंट टू सेवन एट से भी मल्टीप्लाई कर सकते हो। आपको मैं तो ये रिकमेंड करूंगी, क्योंकि आप SSC JE देने जा रहे हो, तो वहां पर यूनिट कन्वर्ट करने से ज्यादा बेटर ऑप्शन है फॉर्मूला याद रखना, और इतना मुश्किल नहीं है, दो तीन बार पढ़ोगे तो याद हो जाएगा। तो point two seven eight capital V into T R. अगर मेरे पास स्पीड किलोमीटर पर आवर में दी है तो अगर मैं पॉइंट टू सेवन एट या पांच बाई अठारह से मल्टीप्लाई करती हूं तो ये v किलोमीटर पर आवर से मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट हो जाएगा, रिएक्शन टाइम सेकंड में होगा और मेरा डिस्टेंस मीटर में निकल कर आ जाएगा। ठीक है, लैग डिस्टेंस समझ गए सब लोग। अब बात करते हैं हमारा दूसरा जो डिस्टेंस है वो हमारा ब्रेकिंग डिस्टेंस की। जो दूसरा डिस्टेंस है वो है हमारा ब्रेकिंग डिस्टेंस। ब्रेकिंग डिस्टेंस कौन सा डिस्टेंस था?
ब्रेकिंग डिस्टेंस वो डिस्टेंस था कि जब मेरी गाड़ी जो है उसने ब्रेक तो अप्लाई कर दी, हमारी गाड़ी ने ब्रेक अप्लाई कर दी, लेकिन ब्रेक अप्लाई करने के बाद जो उसने डिस्टेंस कवर किया, इसका मतलब मेरा व्हीकल यहाँ पर स्किड हुआ है, यहाँ पर हमने ब्रेक अप्लाई कर दी है और फाइनली यहाँ पर व्हीकल स्टॉप हो गया है। और इस डिस्टेंस को हमने D2 बोला था। इसकी डेरिवेशन है पर अभी हम डेरिवेशन पर नहीं जाएंगे, डायरेक्ट फॉर्मूला बता रही हूँ। तो इस D2 distance को कैसे निकालोगे? V square divided by two G F. ये फॉर्मूला है हमारा ब्रेकिंग डिस्टेंस निकालने का, v square by two G F, ठीक है। सब चीजें बता रही हूँ, इसमें कौन सी चीज क्या डिनोट कर रही है। स्मॉल we हमारे पास स्पीड ऑफ व्हीकल है, यूनिट हमारे पास मीटर पर सेकेंड हो गई। Small g acceleration due to gravity क्या होता है ये 9.81 metre per second square, acceleration due to gravity. F denote कर रहा है कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन। अब आप एक बात बताइए, अगर आपकी गाड़ी इस डायरेक्शन में जा रही थी और यहां स्टॉप हुई, क्या हमारा फ्रिक्शनल फोर्स बिल्कुल ऑपोजिट डायरेक्शन में लगा जिस डायरेक्शन में गाड़ी जा रही थी? तो ये यहाँ पर लॉन्गिट्यूडनल फ्रिक्शन आएगा या लेटरल फ्रिक्शन आएगा, एक बार ये बता दो, क्योंकि मुझे एसएसडी निकालने के लिए आता है मान लो पेपर में, उसने दोनों फ्रिक्शन कोएफिशिएंट एक फॉर्मूला में दिए हुए हैं, मैं कौन सा यूज करूंगी वहां पर? वहां हम लॉन्गिट्यूडनल यूज करेंगे, 0.15 नहीं यूज करेंगे दीपक, लॉन्गिट्यूडनल यूज करेंगे जब एसएसडी निकालने के लिए आता है। लेटरल वहां यूज करेंगे जहां पर फ्रिक्शनल फोर्स 90 डिग्री पे लग रही है, जो कि हमारे अगले चैप्टर पे लगने वाला है, हम देखेंगे। तो v square divided by two G F और एफ हमारे पास लॉन्गिट्यूडनल कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन है, लॉन्गिट्यूडनल कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन है, ठीक है। अब इसी फॉर्मूला में भी अगर मुझे स्पीड किलोमीटर पर आवर में दी जाती तो D2 किसके बराबर आ जाएगा? मैम आप यहाँ पर अगर स्पीड किलोमीटर पर आवर में है तो कन्वर्जन के बाद मैं फाइनल लिख रही हूँ v square by two fifty four F. आपको भी वहां पर एग्जाम में जाके कन्वर्ट नहीं करना है क्योंकि गेट का एग्जाम नहीं है, इतना टाइम नहीं मिलेगा, आप इसको याद रखोगे। तो v is the speed in kilometre per hour. तो अगर मुझे फाइनली स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस का फॉर्मूला लिखना है तो स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस मैं लिख सकती हूँ D1 plus D2। D1 किसके बराबर आ गया? V into T R plus V square divided by two G F. Ma'am एक फॉर्मूला ये और दूसरा फॉर्मूला बन गया point two seven eight V into T R plus V square by two fifty four F. इन दोनों फॉर्मूला में यहाँ पर जो v है उसकी यूनिट मीटर पर सेकंड है और यहाँ जो v है वो किलोमीटर पर आवर में है, इसलिए ये अलग है। और दोनों में जो स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस निकाला है उसकी यूनिट हमारे पास मीटर में ही है। तो स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस निकालने का फॉर्मूला पूरा का पूरा रट लेना है, दो चार बार लिखोगे याद हो जाएगा, मुश्किल नहीं है।
अब अभी वाली जो कंडीशन थी, ये जो मैंने यहाँ पर बनाई है, हमारी गाड़ी ना सीधे रोड पे चल रही थी, तो स्टॉपिंग साइट डिस्टेंस का हमारा ये फॉर्मूला बन गया, ये जो फाइनली हमने यहाँ पर बनाया, ठीक है। लेकिन ऐसा भी तो हो सकता है कि कभी हमारी गाड़ी ऐसे असेंडिंग ग्रेडियंट, ग्रेडियंट समझते हो ना सब लोग, इतने इंटेलिजेंट तो आप हो। अब ग्रेडियंट का मतलब होता है स्लोप, मतलब गाड़ी या तो ऊपर की तरफ जा रही है या गाड़ी उतराई में है या नीचे की तरफ जा रही है। तो उसमें क्या चेंज आएगा? अगर मैं उसकी बात करूं तो मैम उसमें क्या चेंज आएगा? आप बहुत अच्छे से मुझे बता सकते हो, एक सिंपल से सवाल का जवाब देना। एक तो ये ग्रेडियंट दिखाते हैं, एक ये दिखाते हैं। देखिए जो पहले वाला केस है इसमें गाड़ी जा रही है यहाँ से ऊपर की तरफ, ठीक है, और इस केस में गाड़ी जा रही है यहाँ से नीचे की तरफ। इस ग्रेडियंट को बोल सकते हैं हम असेंडिंग, क्योंकि ये बढ़ता हुआ दिख रहा है, आप ऊपर की तरफ जा रहे हैं, लाइफ में आप आगे बढ़ रहे हैं, ऊंचाइयों को छू रहे हैं, ऊपर जा रहे हैं, असेंडिंग ग्रेडियंट। वहां नीचे की तरफ फॉल हो रहा है, असेंडिंग ग्रेडियंट। इसको क्या बोलेंगे? राइजिंग ग्रेडियंट, और इसी को हम पॉजिटिव साइन से दिखाते हैं। अब ग्रेडियंट है मतलब स्लोप है, और स्लोप है तो उसको हम कैसे लिख सकते हैं? कल की क्लास में बताया था वन इन थर्टी, वन इन एन की फॉर्म में या परसेंट की फॉर्म में, दोनों तरीके से लिख सकते हैं। तो मैम यहाँ पर आप लिख सकते हो इसको प्लस एन परसेंट, पॉजिटिव लिख रहे हो क्योंकि प्लस वन बाय एन ऐसे भी लिख सकते हो। पॉजिटिव का मतलब हो गया राइजिंग ग्रेडियंट, और दूसरे को हम क्या बोल सकते हैं? फॉलिंग भी बोल सकते हैं, डिसेंडिंग भी बोल सकते हैं, डिक्रीजिंग भी बोल सकते हैं, और इसके साथ साथ इसको नेगेटिव साइन से लिखेंगे तो मतलब ये माइनस एन परसेंट होगा या माइनस वन अपॉन एन की फॉर्म में होगा। अब मुझे एक बात बताइए, मैं यहाँ पर भी गाड़ी चला रही थी साठ किलोमीटर पर आवर से, यहाँ प्लस में जो ग्रेडियंट था मान लो वो पांच परसेंट था, यहाँ भी गाड़ी चला रही हूँ साठ किलोमीटर पर आवर से, यहाँ भी जो ग्रेडियंट है वो पांच परसेंट है, बस माइनस में है। किस केस में मेरी गाड़ी को फाइनली रुकने में ज्यादा डिस्टेंस ट्रेवल करना पड़ेगा अगर सारे फैक्टर्स कांस्टेंट है, स्पीड सेम है, ग्रेडियंट सेम है, बस एक राइजिंग है और एक फॉलिंग है? किस केस में मेरी गाड़ी थोड़ा सा ज्यादा आगे डिस्टेंस लेगी रुकने के लिए? अब ये मैंने पूछा मैथमेटिकल तो मैंने कुछ बताया ही नहीं आपसे, बस एक थियोरेटिकल सवाल पूछा, और वो थियोरेटिकल सवाल एग्जाम में पूछा जाता है कि आपका, अ, स्टॉपिंग साइट डिस्टेंस अगर ग्रेडियंट के साथ वेरी करता है तो किसमें ज्यादा होगा और किसमें कम होगा। तो आप बोल रहे हैं फॉलिंग में, है ना, फॉलिंग ग्रेडियंट में आपने बताया, बिल्कुल सही बताया, ये आंसर करेक्ट है। इसको हम मैथमेटिकली एक फॉर्मूला की हेल्प से समझ सकते हैं। तो अगर ग्रेडियंट क्वेश्चन में दिया है और मुझे स्टॉपिंग साइट डिस्टेंस निकालना है तो फॉर्मूला देखिए, लैग डिस्टेंस तो सेम रहेगा v into T, प्लस इस ग्रेडियंट की वजह से फॉर्मूले में चेंज क्या आया, v square upon two G F, और पॉजिटिव ग्रेडियंट है तो प्लस एन वन परसेंट मैंने यहां लिख दिया। अगर फॉलिंग ग्रेडियंट है तो S S D is equals to V T plus, फॉर्मूले साथ साथ लिखते रहना आप अपना, जहां रफ नोटबुक जैसे भी आपने रखा है अपने पास जो नोटबुक, ठीक है, एफ माइनस एन परसेंट लिख दिया। तो फॉर्मूला में जहां एफ आता था उसके साथ ग्रेडियंट आ गया, अगर पॉजिटिव है तो प्लस साइन, नेगेटिव है तो माइनस साइन। अब मैं इसको मैथमेटिकली समझ सकती हूँ। अगर मेरा डिनोमिनेटर की वैल्यू, डिनोमिनेटर ये जो नीचे है, अगर यहाँ माइनस वैल्यू हुई है तो ये छोटा हुआ है, ये छोटा हुआ है तो मैम ओवरऑल वैल्यू बढ़ गई होगी, डिनोमिनेटर छोटा है तो ये पूरी वैल्यू बढ़ गई और ये पूरी वैल्यू बढ़ने से मेरा स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस बढ़ गया। तो इसका मतलब इस केस में जो स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस होगा वो ज्यादा होगा as compare to stopping sight distance जो हमारा राइजिंग ग्रेडियंट में था। ये हमें यहाँ से क्लियर है। तो स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस को निकालने का दूसरा फॉर्मूला अगर मेरा व्हीकल किसी स्लोप पर है तो ये बन जाता है। अब यहाँ वो एक और चीज आपसे छोटी सी पूछ सकते हैं, देखिए वो क्या है। अब पहले मैं आपसे पूछती हूँ, आप मुझे बताना, क्या ऐसा होता है कि रोड सरफेस पर जहां मैं गाड़ी चला रही हूं वहां हमेशा फ्रिक्शन सेम रहेगा? जैसे मैंने किसी रोड को अभी डिजाइन किया, सीमेंट कंक्रीट है, बिटुमिन है, कोई भी है, क्या मैं अगर बोलती हूँ कि इसमें फ्रिक्शनल फोर्स पॉइंट थ्री है अभी, तो क्या उसकी पूरे लाइफ टाइम वो फ्रिक्शनल फोर्स सेम रहेगी? हाँ, एन को जीरो मान लो हॉरिजॉन्टल में, सही बोला। अब फ्रिक्शनल फोर्स तो जीरो नहीं हमेशा, मतलब उतनी नहीं रहेगी जिसके लिए आपने डिजाइन किया होगा, ये तो वेरी करता रहता है। अब कभी बारिश हुई तो पेमेंट का सरफेस वेट हो गया और फ्रिक्शन मैम कम हो गया, और कभी फ्रिक्शन ज्यादा भी हो सकता है, और ये टायर पे भी डिपेंड करता है, जो गाड़ी का व्हील है उस पर भी डिपेंड करता है, तो ये हम कंट्रोल नहीं कर सकते। तो उसी फैक्टर को कंसीडर करते हुए यहाँ एक टर्म आती है जिसको हम बोलते हैं ब्रेकिंग एफिशिएंसी, जिसको हम बोलते हैं ब्रेकिंग एफिशिएंसी। ध्यान से देखिएगा, और यहाँ से वन मार्क के बड़े क्वेश्चंस आए हुए हैं, कुछ लोग इसको ट्रैफिक इंजीनियरिंग में भी पढ़ेंगे या पढ़ाते हैं। सो ब्रेकिंग एफिशिएंसी क्या है, ईटा से डिनोट कर दिया, बी लिख दिया, किसके बराबर है, F divided by F maximum भी लिख सकते हो या एफ एवरेज भी लिख सकते हो, मल्टीप्लाई हंड्रेड। अब ये क्यों पढ़ाया, कहाँ आएगा स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस में, मैं आपको बताती हूँ। अभी मैंने जो पीछे फॉर्मूला लिखा था मैम, स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस आप फॉर्मूला लिख रहे थे V T plus V square upon two G F, ये लिख रहे थे।
अब ये जो फ्रिक्शन है, मैंने यहाँ पर ये माना है कि मेरा गाड़ी का व्हील लॉक हो जाता है जैसे ही मैं ब्रेक अप्लाई करती हूँ, और अगर व्हीकल का व्हील लॉक हो जाता है ब्रेक अप्लाई करते हुए, तभी तो मेरी मेरी गाड़ी स्किड करती हुई जा रही है आगे की तरफ। जो हमने एसएसडी को निकालते हुए कंडीशन समझी थी, क्या बोला, ब्रेक अप्लाई की, व्हील लॉक हो गए, फिर गाड़ी स्किड घिसती हुई आगे की तरफ जा रही है। अब बताओ, मैंने अपनी गाड़ी में जैसे ही ब्रेक अप्लाई करी उसके व्हील रुक गए, तो इसका मतलब ब्रेकिंग एफिशिएंसी कितनी मानी है मैंने? मैंने माना है जैसे ही ब्रेक अप्लाई करी गाड़ी के व्हील तभी रुक जाएँगे, तो मतलब ब्रेकिंग एफिशिएंसी मैंने हंड्रेड परसेंट मानी है। जब मैं ये सारे फॉर्मूलाज लिख रही हूँ, इससे पहले ये वाला फॉर्मूला लिखा है जब मैंने, तो इसमें मैंने ये माना है कि ईटा बी ब्रेकिंग एफिशिएंसी भाई हंड्रेड परसेंट है और जितना फ्रिक्शन ऑफर हो रहा है वो मैक्सिमम है जो उस पेमेंट में हो सकता है, पर ये तो हमेशा पॉसिबल नहीं है। तो अब यहाँ पर कंडीशन में क्या क्वेश्चन में पूछा जाता है, आपको कई बार क्या बोला होगा कि ब्रेकिंग एफिशिएंसी इज 80% तो स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस निकालो। अब ब्रेकिंग एफिशिएंसी 100 नहीं है तो वेरिएशन कहाँ आएगा? आप बोलेंगे ma'am eta B is equals to F, जो फ्रिक्शन अभी ऑफर हो रहा है, अभी मेरी गाड़ी जब मैं ब्रेक अप्लाई कर रही हूँ तो कितना फ्रिक्शन ऑफर हो रहा है, मैक्सिमम या एवरेज फ्रिक्शन वहाँ कितना ऑफर हो सकता था, मल्टीप्लाई हंड्रेड, मतलब अभी कितना फ्रिक्शन ऑफर हो रहा है वो कैसे निकालूँगी, जितनी मुझे ब्रेकिंग एफिशिएंसी दी है मल्टीप्लाई जितना मैक्सिमम फ्रिक्शन या एवरेज फ्रिक्शन वहाँ पर ऑफर हो सकता था। क्या बताओ मुझे यहाँ से नया एफ निकालना पड़ेगा। फॉर एग्जाम्पल आपके पास कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन की वैल्यू है मैक्सिमम 0.35 और ब्रेकिंग एफिशिएंसी है 80% और बोला स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस निकालना है, तो इन दो के साथ कैसे खेलना है आपको? आपको पता चल गया इसका मतलब अभी फ्रिक्शन 100% ऑफर नहीं हो रहा है, कितना हो रहा है वो उसने दिया है, तो वो कैसे निकालोगे, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दो और इसको एफ डैश मान लो, इसको आप इसको आप यहाँ पर ज्यादा घूम के चले गए, इसको आप यहाँ पर पुट कर दो, ठीक है। तो अगर क्वेश्चन में स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस में ब्रेकिंग एफिशिएंसी लिख भी देता है तो मुझे क्या करना होगा, मुझे नया फ्रिक्शन निकालना होगा कि फ्रिक्शन कितना अभी के केस में ऑफर हो रहा है। क्या ये बात समझ में आई आप लोगों को? तो कई बार आप बुक्स में देखोगे इसका फॉर्मूला कैसे लिखा होगा, स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस मैं यहीं पर लिख रही हूँ, ऐसे लिखा होगा S S D is equals to V T plus V square upon two G और एफ की जगह ईटा मल्टीप्लाई बाय एफ ऐसे लिखा होगा। तो आप ईटा मल्टीप्लाई एफ भी लिख सकते हो, अलग से एफ निकाल लिया और फिर यहाँ पुट कर सकते हो, ठीक है। तो हमने स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस का पहला फॉर्मूला देखा जब गाड़ी सीधे रोड पर थी, कोई ग्रेडियंट नहीं था।
फिर देखा गाड़ी अगर असेंडिंग या डिसेंडिंग ग्रेड पर है कैसे वेरी होगा। फिर देखा अगर फ्रिक्शन 100% ऑफर नहीं हो रहा है तो फॉर्मूला में क्या चेंज आएगा। ये तीन केसेस हमने अभी तक समझ लिए, ठीक है। 100% पॉसिबल नहीं है, हमें, हम सिर्फ मानकर चलते हैं, ठीक है। अब मैं ना ये नहीं बोल सकती कि सारे केसेस में कभी पॉसिबल हो सकता है कभी नहीं हो सकता। हम फ्रिक्शन के बारे में ये चीज बता ही नहीं सकते कि फ्रिक्शन कब ज्यादा ऑफर होगा या कम, क्योंकि हम उसको कंट्रोल नहीं कर सकते। वो हर गाड़ी पे भी डिपेंड कर रहा है। नया व्हीकल का व्हील फ्रिक्शन अलग ऑफर करता है, पुरानी गाड़ी का व्हील अलग, रोड का सरफेस का जो टेम्परेचर है, टायर का जो टेम्परेचर है। तो मैं इस पे ना कोई कमेंट नहीं कर सकती कि एक व्हीकल के लिए 100 हो सकता है या 99 हो सकता है, ठीक है। और आपको भी पता है कि अगर हम एफिशिएंसी निकालें तो किसी भी काम में 100% मिलना वो बहुत मुश्किल होता है, है ना। ब्रेकिंग एफिशिएंसी का फॉर्मूला सिर्फ इतना है, ई, कोई भी एफिशिएंसी आप निकालते हो, जैसे अगर मैं आपको बोलूं कि आजकल आप कितना एफिशिएंट हो अपने काम के लिए, तो आप अपनी एफिशिएंसी कैसे निकालोगे? आप बोलोगे कि मैम दिन में 24 घंटे हैं और 24 घंटे में से मैं 10 घंटा पढ़ाई करता हूं, तो मल्टीप्लाई 100 कर दो, ये मेरी एफिशिएंसी है। ऐसे निकालोगे। जो 10 घंटे आप पढ़ाई को दे रहे हो वो ऊपर लिखोगे, जो पूरे दिन में सबके लिए बराबर टाइम है वो 24 आवर्स है, मल्टीप्लाई 100, ये आपकी एफिशिएंसी है। अब कोई बोल रहा है मैं 4 घंटे पढ़ता हूँ 24 में से, तो उसकी एफिशिएंसी क्या होगी मैम? एफिशिएंसी कम होगी। तो जैसे आपकी एफिशिएंसी यहाँ टोटल और ऊपर जो एक्चुअल वैल्यू है वैसे आ रही है, तो वैसे ही ब्रेकिंग एफिशिएंसी क्या आ रही है, अभी एक्चुअल में कितना फ्रिक्शन ऑफर हो रहा है डिवाइडेड बाय मैक्सिमम कितना फ्रिक्शन वहां ऑफर हो सकता था, मल्टीप्लाई 100। समझ गए? जिसने कहा था एक्सप्लेन कर दो। अब मैंने बोला कि एफ एक्चुअल कितना है, कई बार हमें एग्जाम में ये निकालना पड़ जाता है, तो उसको निकालने के लिए कुछ नहीं करना, eta B multiply by F max कर देना है। अगर मैं आपको आपकी एफिशिएंसी और दिन के 24 घंटे बता दूं तो आप अपने आप बता सकते हो आप कितने आवर्स पढ़ाई पढ़ाई कर रहे होंगे, ठीक है। चलिए, हाँ, तो ये अलग होगा ना एफ एक्चुअल। अगर एफ एक्चुअल और एफ मैक्सिमम बराबर हो गए, जितना मैक्सिमम फ्रिक्शन ऑफर हो सकता था वो एक्चुअल के बराबर हो गया, तो एफिशिएंसी 100% हो जाएगी, जो पूछ रहे हैं आप, ठीक है। चलो अब आगे चल सकते हैं क्या? स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस में अभी हमने कुछ फॉर्मूलाज देखे और उसमें हमारा कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन, एफिशिएंसी यहां तक क्लियर हो गया आपको, मैं मानकर चल रही हूँ। अब स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस में एक लास्ट चीज जो वो एग्जाम में आपसे पूछता है, और वो लास्ट चीज क्या है, फिर मैं सारे फॉर्मूलाज एक साथ लिखूंगी। लास्ट चीज सिर्फ इतनी सी है, आपको मैंने कल की क्लास में single lane, double lane, one way traffic और टू वे ट्रैफिक समझाया था, याद होगा आपको। मैंने ये सिंगल लेन रोड बनाया है, कितनी विड्थ है इसकी?
मैंने ये सिंगल लेन रोड बनाया है, कितनी विड्थ होगी इसकी, और इस सिंगल लेन रोड पे चल रही है गाड़ी इस डायरेक्शन में, गाड़ी चल रही है इस डायरेक्शन में, ठीक है। यहाँ पर ये प्लान दिख रहा है आपको, सिंगल लेन रोड है और मैंने ट्रैफिक कंसीडर किया वन वे। वन वे का मतलब क्या होगा, एक ही डायरेक्शन में गाड़ी चल सकती है। अब यहाँ गाड़ी मस्त जा रही है, सामने कोई ऑब्स्ट्रक्शन आती है, बोला कि स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस निकालो। पहली कंडीशन दे दी कि सिंगल लेन रोड है, वन वे ट्रैफिक है, तो इस कंडीशन से मेरे एसएसडी में कोई फर्क नहीं आएगा। जो यहाँ गाड़ी चला रहा है उसको कुछ डिस्टेंस पहले ऑब्स्ट्रक्शन दिखेगी, उसको ब्रेक अप्लाई करनी है, तो एसएसडी किसके बराबर आएगा? मैम जो आपने अभी फॉर्मूला बताया उस फॉर्मूला से चुपचाप स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस निकाल लेंगे, कोई चेंज नहीं आया। अब टू लिख रहे हो, टू लिखने से पहले कंडीशन समझनी है, ठीक है, जिसने टू लिखा था। अच्छा अब देखो, अगर मैं यही सिंगल लेन रोड बनाती, आपको पता है कि जब हमने ये सिंगल लेन रोड डिजाइन किया था इसकी विड्थ हमने 3.75 मीटर दी थी, और व्हीकल गाड़ी की विड्थ कितनी मानी थी, गाड़ी की विड्थ मानी थी मैम 2.44 मीटर, 2.44 मीटर। अब अगर मैं इसी में टू वे ट्रैफिक कंसीडर कर दूं, इसी में टू वे ट्रैफिक कंसीडर कर दूं, तो यहाँ दोनों तरफ से व्हीकल आ रही है भाई, यहाँ से भी जा रही है और यहाँ से भी आ रही है। अब इस वाली गाड़ी के पास इस और इस तरफ रास्ता नहीं है कि ये पूरी कॉर्नर में चला जाए कि तू वहां से चल जा, यहाँ से भी गाड़ी जा रही है, यहाँ से भी गाड़ी जा रही है। अब देखो इसको सामने वाली व्हीकल और सामने से आने वाली वाली व्हीकल को ये वाली गाड़ी, दोनों को दिखनी चाहिए ना एक दूसरे को व्हीकल, मतलब इसको ये भी दिखनी चाहिए, इसको ये भी दिखनी चाहिए, इतना डिस्टेंस पहले कि ये सेफली ब्रेक अप्लाई कर सकें। तो इस केस में क्या होगा मैम, एक तो व्हीकल वन मान लो ये, ये व्हीकल टू, तो इस केस में एक स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस मेरा एस एस डी वन इसको रिक्वायर होगा, एक स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस मुझे सामने से आने वाली दूसरी व्हीकल के लिए चाहिए होगा। अगर दोनों सेम स्पीड पे चल रही है या डिजाइन स्पीड पे चल रही है तो मैं बोल सकती हूँ अगर दोनों की स्पीड सेम है तो उस केस में S S D two times of S S D हो जाएगा। अगर दोनों की स्पीड अलग है तो इस केस में एसएसडी किसके बराबर होगा, S S D one plus S S D two के बराबर। इसका साइड डिस्टेंस और इसका साइड डिस्टेंस ऐड कर दो तो आपके पास दोनों के लिए टोटल स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस निकल जाएगा। लेकिन कौन सी कंडीशन थी, कौन सी कंडीशन थी मैम, अगर सिंगल लेन रोड होता लेकिन टू वे ट्रैफिक होता, सिंगल लेन रोड होता और टू वे ट्रैफिक होता, तो भाई दोनों गाड़ियों को सेफली रोकने के लिए सफिशिएंट डिस्टेंस पहले दोनों एक दूसरे को दिखाई देनी चाहिए, इसीलिए इसमें stopping sight distance two time of stopping sight distance होगा। अगर डेटा अलग दिया है तो अलग अलग एसएसडी निकालो, और अगर, अगर एक ही स्पीड दी है तो सीधा उसको दो से मल्टीप्लाई कर देना है। डाउट, कोई डाउट किसी को? क्लियर है यहां तक? क्लियर है तो बताइए।
तो एक बार स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस के सारे फॉर्मूलाज लिख रही हूँ, जिसने नहीं लिखे हैं वो लिख लो, फिर हम ओवरटेकिंग साइड डिस्टेंस स्टार्ट करेंगे पढ़ना। तो स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस के देखो फॉर्मूला आपको कुछ कुछ तो याद भी होंगे होंगे जो लिख रहे होंगे साथ साथ। V T plus V square upon two G F, ठीक है, एक तो ये फॉर्मूला हो गया। इस फॉर्मूला में स्पीड किसमें है, स्पीड मीटर पर सेकंड में है, लेकिन ग्रेडियंट इसमें हमारा जीरो है, मतलब सीधे रोड पर गाड़ी चल रही है। दूसरा आ गया फॉर्मूला 0.278 V into T, capital V है या स्मॉल we है, plus V square by two fifty four F आ गया। इस फॉर्मूला में स्पीड किसमें है मैम, किलोमीटर पर आवर में है। अगर ग्रेडियंट की बात करें तो S S D is equals to, gradient की बात करें तो S S D is V into T R plus V square upon two G, एक साथ ही लिख देते हैं प्लस माइनस एन परसेंट। मुझे पता है पॉजिटिव होगा असेंडिंग ग्रेडियंट, नेगेटिव होगा तो डिसेंडिंग ग्रेडियंट। एन क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, ग्रेडियंट रिप्रेजेंट कर रहा है। स्मॉल we हमारा यहाँ पर क्या है, मीटर पर सेकंड है। अच्छा, एक हमने ब्रेकिंग एफिशिएंसी लिखी तो मैं यहाँ पर लिख देती हूँ ईटा बी। ईटा बी किसके बराबर होगा, F actual upon F maximum multiply by hundred. कब इस फॉर्मूला को यूज करना है, जब ब्रेकिंग एफिशिएंसी आपको क्वेश्चन में दी होगी, सिर्फ उस केस में। Stopping sight distance S S D is equals to two times of stopping sight distance हो जाएगा, लेकिन किस केस में, अगर सिंगल लेन रोड है, अगर सिंगल लेन रोड है और साथ साथ में टू वे ट्रैफिक है, सिंगल लेन रोड है और टू वे ट्रैफिक, सिर्फ ये अकेला ऐसा केस होगा जिसमें हमें स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस निकालने के लिए उसको टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। ठीक है, अब देखो मैंने आपको क्या बताया कि हमारा जो लॉन्गिट्यूडनल कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन की वैल्यू है वो वेरी करती है 0.35 से 0.40 के बीच में। अब अभी तक ऐसा नहीं हुआ SSC JE एग्जाम में कि आपको ये वैल्यू वैसे एज्यूम करनी पड़े अपने आप से, पर मैं आपको बता देती हूँ, जैसे अब सीबीटी 2 होगा तो आपको एक टेबल है वो याद रखना पड़ेगा, और स्टेट एग्जाम में ये वैल्यू भी पूछी जाने लग गई है कि कब 0.35 लेनी है, कब 0.36 आएगी, कब 0.40 आएगी। तो कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन की वैल्यू स्पीड पे वेरी करती है और कैसे वेरी करती है उसका टेबल बता देती हूँ। ये सारे फॉर्मूलाज आपको याद होने चाहिए स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस के। ठीक है, देखिए वो जो टेबल है वो ये है, ये आपको याद रखना है। और मैं आपको बता दूँ मैक्सिमम केसेस में हमें गाड़ी की जो स्पीड होगी वो 80 किलोमीटर पर आवर या उससे ज्यादा दी होती है। ऐसे आपको एक हिंट बता रही हूँ, याद रखने के लिए आसान रहेगा।
अगर 80 किलोमीटर पर आवर से ज़्यादा रहेगी उन सभी केसेस में कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन मेरा 0.35 रहेगा, ठीक है। ये आपको एज्यूम करना पड़ सकता है अगर किसी क्वेश्चन में डाटा नहीं दिया है तो। सीबीटी वन में तो नहीं इस तरीके की चीज पूछने के कम चांस है, टू में पूछ सकते हैं फिर भी। तो यहाँ पर ये स्पीड के अकॉर्डिंग 20 से 30 kilometre per hour coefficient of friction 0.4, 40 kilometre per hour 0.38, 50 0.37, 0.36, तो 60 और 70 दोनों में सेम है, 80 से ज्यादा में कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन 0.35 रहेगा। तो इस टेबल को थोड़ा सा याद कर लीजिए क्योंकि स्टेट एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन आए हैं, SSC JE में डायरेक्ट कोई सवाल नहीं पूछा गया कि स्पीड पे क्या होता है, लेकिन कुछ स्टेट एग्जाम्स में आ रखे हैं, तो इसलिए मैंने आपको ये बता दिया है, ठीक है। अब मुझे बताओ स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस क्लियर हो गया, थोड़ा बहुत आपको समझ में आ गया मतलब, और फॉर्मूलाज वगैरह, पीव थ्योरी क्या है, एसएसडी किन दो डिस्टेंस का सम है, तो वो क्लियर क्लियर है आपको। फिर हम ओवरटेकिंग साइड डिस्टेंस को समझते हैं, बोलिए ओवरटेकिंग साइड डिस्टेंस को समझते हैं, यहाँ तक समझ गए सब लोग? कोई कह रहा है factor affecting the stopping sight distance, concept of physics. अभी मैं ये क्वेश्चन पूछूँगी आपसे, ये मैं नहीं बताऊँगी, अभी आगे क्विज में क्वेश्चन आएगा ये आप बताएँगे। एसएसडी पूरा समझ लिया तो कौन से फैक्टर्स को ये अफेक्ट करेगा, वो फॉर्मूला में सारे फैक्टर्स लिखे हुए हैं, तो ये आप मुझे आंसर करेंगे, ठीक है। चलो अब बात करते हैं ओवरटेकिंग साइट डिस्टेंस की। देखो साइट डिस्टेंस तो सेम रहेगा, कितना डिस्टेंस ड्राइवर को दिखाई दे रहा है रोड की सेंटर लाइन के अलोंग, ये बात तो फिक्स है। तो अगर सेंटर लाइन के अलोंग कितना डिस्टेंस दिखाई दे रहा है कि मुझे गाड़ी को रोकना है, स्टॉप करना है, तो बन गया स्टॉपिंग साइट डिस्टेंस। अगर मुझे गाड़ी स्लो गाड़ी से ओवरटेक करना है तो मुझे कितना डिस्टेंस रोड पर सामने दिखाई देना चाहिए कि मैं सेफली दूसरी लेन में जाऊँ, ओवरटेक करूँ, अपनी लेन में वापस आ जाऊँ, ये पूरी प्रोसेस मैं सेफली कर पाऊँ, तो उस डिस्टेंस को बोलेंगे overtaking sight distance. Overtaking sight distance में थोड़े से फॉर्मूला ज्यादा हैं और आपको मैं बता दूँ यहाँ से न्यूमेरिकल तो ना के बराबर आते हैं, पर अभी हम सारी चीजें सारे टॉपिक्स कवर कर रहे हैं। मैं फॉर्मूला यहाँ लिखूँगी और जो याद कर सकता है वो जरूर याद कर लेना, ठीक है। अब देखो ओवरटेकिंग साइट डिस्टेंस को सबसे पहली बात पासिंग साइट डिस्टेंस बोलते हैं, एसएसडी को नॉन पासिंग साइट डिस्टेंस बोलते हैं। अब जब हमने एसएसडी निकाला तो वहाँ पर भी एक बात की थी कि ड्राइवर की आई का लेवल कितना माना था अबव द रोड सरफेस, 1.2 मीटर, और सामने अगर कोई ऑब्स्ट्रक्शन है उसकी हाइट कितनी मानी थी, 0.15 मीटर। जब मैं ओवरटेकिंग साइट डिस्टेंस निकालूँगी तो यहाँ पर मुझे अपना आईआरसी क्या कहता है कि व्हीकल जो ड्राइवर चला रहा है, ड्राइवर की आई का लेवल भी 1.2 मीटर होगा और ऑब्स्ट्रक्शन की हाइट को भी आपको कितना लेना है, 1.2 मीटर। और ये किस केस में, जब आप ओवरटेकिंग साइड डिस्टेंस निकालोगे, ये एक नंबर का क्वेश्चन बन सकता है, तो ध्यान रखिएगा। ड्राइवर की आई का लेवल रोड से कितना है, 1.2 मीटर, और हाइट ऑफ ऑब्स्ट्रक्शन भी कितनी है, 1.2 मीटर है। अब ओएसडी को समझाने के लिए सिर्फ एक डायग्राम मैं बना रही हूं और इसको बिल्कुल ध्यान से समझना, क्योंकि इसको बार-बार बनाना मुश्किल है, तो सब लोग अपना पूरा ध्यान यहीं पर देंगे, ठीक है, नहीं तो फिर बाद में देखना पड़ेगा आपको लेक्चर। देखिए होता क्या है, हमने यह माना क्या है, तीन तरह की व्हीकल मानी है, एक vehicle A, vehicle B, vehicle C. जो बुक्स में मेंशन रहेगा नाम, मैं वैसे ही यहां पर लिख रही हूँ जो स्टैंडर्ड बुक्स में। जो व्हीकल ए है, इस रोड पर जितनी भी गाड़ियां चल रही हैं वो डिजाइन स्पीड पे चल रही है। डिजाइन स्पीड कल की क्लास में हम पढ़कर आ रहे हैं। व्हीकल ए और व्हीकल सी दोनों डिजाइन स्पीड पे चल रही है। अगर 100 किलोमीटर पर आवर के लिए डिजाइन किया है रोड तो 100 पे चल रही है, पर कोई एक गाड़ी 100 से कम पे चल रही है, जो डिजाइन स्पीड पे नहीं है उससे कम पे है, उसको स्लो बोला। तो यहां पर मैंने बी को बोल दिया slow vehicle, slow moving vehicle, ठीक है। सी को अभी 2 मिनट के लिए हटा दो। ए डिजाइन स्पीड पे चल रही है, बी स्लो है, तो इसका मतलब हम स्लो गाड़ी से ही ओवरटेक करते हैं, ऑब्वियस सी बात है। तो ए व्हीकल जो होगी वो ओवरटेकिंग व्हीकल होगी, जिसने क्या करना है, ओवरटेक करना है। जो ओवरटेक करना है जिस गाड़ी ने, वो किस स्पीड पे चल रही है, डिजाइन स्पीड पे चल रही है, और उसी को मैं यहाँ पर क्या बोलूंगी, फास्ट मूविंग व्हीकल। तो फास्ट नहीं तो स्लो को क्या करना है, ओवरटेक। अब हुआ क्या, व्हीकल ए था यहाँ पर, ठीक है, व्हीकल ए था यहाँ पर और व्हीकल बी थी रोड पर यहाँ पर। सी को हम बाद में लेकर आएंगे, अभी जरूरत नहीं है। तो ए यहाँ था, बी यहाँ था। जब ए यहाँ पहुंचा ना, उसने देखा भाई आगे तो एक गाड़ी स्लो चल रही है, आगे एक गाड़ी स्लो चल रही है, तो ए को समझ में आ गया कि उसको बी से ओवरटेक करना पड़ेगा, ठीक है। अब क्या हुआ, ए को समझ आया उसको बी से ओवरटेक करना पड़ेगा। तो अब ये चलती हुई सिचुएशन है, यहां पर इसको कंडीशन 1 बोल दिया, इसके आगे मैं अगली बना रही हूं, देखो। फिर क्या हुआ, जो हमारा व्हीकल ए है, अब आप इस कंडीशन को ना इमेजिन कर सकते हो। आप इमेजिन कीजिए आप गाड़ी चला रहे हो, आपको थोड़ा डिस्टेंस पहले दिख गया एक बंदा आगे गाड़ी स्लो चला रहा है, तो आप क्या करते हो, अपनी स्पीड बढ़ाते हो, उसके पीछे चलते हो, है ना। अब ऐसे मत बोलना हम साइड से निकल जाते हैं, हम तो देखते ही नहीं है, सीधा ओवरटेक कर लेते हैं। अब आपने क्या किया, आप उस स्लो गाड़ी के पीछे चलते हो कुछ देर, फिर पीछे चलते हो, फिर जैसे ही आपको लगता है कि अब मैं ओवरटेक कर सकता हूँ, सामने वाली लेन से कोई गाड़ी नहीं आ रही है, तो आप थोड़ा सा दूसरी लेन की तरफ जाते हो और फास्ट अपनी स्पीड बढ़ाते हो और फाइनली अपनी लेन में चले जाते हो। तो अब यहाँ कंडीशन थी, आपने सामने स्लो गाड़ी देख ली। दूसरी कंडीशन है, आपने इसको फॉलो करना स्टार्ट कर दिया, आपने इसको फॉलो करना स्टार्ट कर दिया क्योंकि सामने वाली लेन से गाड़ियां चल रही थी, तो अब आप ओवरटेक नहीं कर सकते हो डायरेक्टली, आप इसको फॉलो कर रहे हो, फॉलो कर रहे हो। व्हीकल ए यहाँ पर है, व्हीकल बी यहाँ है, या आप इसके पीछे पीछे आ रहे हो। अभी आप इसको और फॉलो कर रहे हो, व्हीकल ए यहाँ पर है, व्हीकल बी यहाँ पर है, तो फॉलो किया आपने यहाँ से लेकर यहाँ तक का डिस्टेंस आपने इसको फॉलो करने में कवर किया। क्या ये डिस्टेंस समझ में आया? जनरली ये बुक्स में बना नहीं होता, बनाना भी मुश्किल है क्योंकि गाड़ी चलती जा रही है। इस चलती प्रोसेस को हम कैसे एक बोर्ड पर रुका हुआ में दिखा सकते हैं? सुनना क्या बोला मैंने, आपने गाड़ी देख ली सामने स्लो चल रही है, आपने यहाँ पर उसको फॉलो करना स्टार्ट कर दिया, यहाँ तक आप उसको फॉलो करते गए, ये गाड़ी आगे बी थी, बस इस पॉइंट पे मौका लग गया कि आप दूसरी लेन में जाओगे, स्पीड बढ़ाओगे और ओवरटेक कर लोगे। तो पहला डिस्टेंस जो आपने कवर किया है वो कौन सा डिस्टेंस है? जो सामने स्लो व्हीकल को फॉलो करते हुए कवर किया। ये D1 डिस्टेंस समझ में आया कौन सा है बताना जरा, ये D1 डिस्टेंस <clears throat> बोलिए। अब देखिए अगर ये समझ में आ गया तो बाकी डिस्टेंस तो समझना आसान है। अब इस डायग्राम को देखिए जो आप बुक्स में देखते हैं, तो मैंने इस डायग्राम में डायरेक्टली इसलिए नहीं आई ताकि आपको ये चीज समझ में आ जाए। यहां से लेकर यहां तक का जो डिस्टेंस है वो वो डिस्टेंस था जो ए व्हीकल ने स्लो वाली को फॉलो करते करते ट्रेवल किया, जो हमने पीछे वाली स्लाइड में पढ़ा, तो उस डिस्टेंस को D1 बोल दिया। अब फॉलो करने के बाद वो क्या करेगा, फॉलो करने के बाद ए व्हीकल दूसरी लेन में गया, आराम से अपनी स्पीड तेज करी और वापस ओवरटेक करके अपनी लेन में आ गया। होगा कि नहीं? जितने टाइम में ए व्हीकल दूसरी लेन में जाकर एक्सेलरेट कर रहा है और अपनी लेन में आ रहा है, उतने ही टाइम में उतने ही टाइम में जो बी व्हीकल था वो ऐसे थोड़ी ना रुक के पास दे रहा होगा कि भाई मैं रुक जाता हूं और तू चले जा। तो बी व्हीकल भी अपनी लेन में कुछ ना कुछ डिस्टेंस कवर किया होगा और बी व्हीकल ने अपनी लेन में कितना डिस्टेंस कवर किया जब तक ए वाला पूरा ओवरटेक करके वहां तक पहुंच गया है, उस डिस्टेंस को हमने रिप्रेजेंट किया स्मॉल बी से। ठीक है, इस डिस्टेंस को रिप्रेजेंट किया स्मॉल बी से। अच्छा अब देखो, अब मुझे क्या करना है, मुझे ये मेरी गाड़ी है और मैं आगे एक स्लो गाड़ी को फॉलो कर रही थी, ए और बी, इनके बीच मैंने स्पेस मेंटेन ना के बराबर किया है। क्या मैं इससे ओवरटेक कर सकती हूँ?
आपको पता है कि दूसरी लेन में जाने के लिए, ओवरटेक करने के लिए मुझे आगे वाली गाड़ी से थोड़ा स्पेस रखना पड़ता है अपनी व्हीकल का, और आगे वाली व्हीकल का जब थोड़ा सा स्पेसिंग होगी तब भी तो मैं साइड को जा पाऊंगी। अब आपकी गाड़ी तो वो जादू वाली है नहीं कि सीधे चल रही थी और एकदम से आपने राइट कर दी फिर लेफ्ट कर दी, तो आपको कुछ स्पेस रखना पड़ता है। तो आपने स्लो व्हीकल के बीच में कितना स्पेस रखा है, ये वो वाली स्पेसिंग है। ये वाली स्पेसिंग क्या रिप्रेजेंट कर रही है कि अगर आपको ओवरटेक करना है तो आपको कुछ स्पेस जो मेंटेन करना पड़ेगा सामने वाली व्हीकल से, ये वो स्पेसिंग है। और मैंने क्या माना कि भाई जब मैं फाइनली ओवरटेक करके अपनी लेन में वापस आ गई तब भी तो पिछली और अगली व्हीकल में स्पेस होगा। ये सिर्फ एज्यूम किया है कि ये वाला स्पेस और ये वाला स्पेस सेम है, क्योंकि हमें वैल्यू निकालनी है, तो ये वाला स्पेस और ये वाला स्पेस सेम है, मतलब दोनों गाड़ियों ने जो स्पेस मेंटेन किया है, जो पहले था वो बाद में भी सेम था, ठीक है। अब देखो, अब जब आपने ओवरटेक किया होगा, आप दूसरी लेन में तो नजर मारकर चल ही रहे होंगे कि भाई सामने से गाड़ी तो नहीं आ रही है, अगर आ रही थी तो आप ओवरटेक नहीं कर सकते थे। तो यहाँ अब मैं सी व्हीकल की बात कर रही हूँ, बी व्हीकल की कहानी खत्म हो गई, ए और बी ने यहाँ पर अपना काम कर लिया, ए ने ओवरटेक कर लिया, बी अपनी लेन में चल रहा है। जब आप ओवरटेक करने के लिए दूसरी लेन में आओगे, आप देख रहे हो कि सामने से दूसरी लेन से सी व्हीकल आ रहा था, पर आपको पता चल गया कि वो इतना दूर है, मैं आराम से ओवरटेक करके निकल सकता हूँ। तो जितने केस में आपने मैम ओवरटेक करके अपनी लेन में आए, उतने टाइम में सी व्हीकल यहाँ से यहाँ तक जितना डिस्टेंस ट्रेवल हुआ वो डिस्टेंस डी थ्री हो गया। तो जब मैं ओवरटेकिंग साइड डिस्टेंस निकालूंगी तो इन तीन डिस्टेंस का सम होगा। कौन कौन सा डिस्टेंस? पहला डिस्टेंस जो मैंने फॉलो करते हुए कवर किया स्लो गाड़ी को, दूसरा डिस्टेंस जिसमें मैं दूसरी लेन पर गई, ओवरटेक किया और अपनी लेन पे आ गई, और तीसरा डिस्टेंस जिसमें सामने से आने वाली व्हीकल ने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया जब मैं ओवरटेक कर रही थी। तीनों डिस्टेंस का मतलब पता चल गया, D one, D two, D three क्या है बताइए। हाँ, ऑपोजिट से गाड़ी आ रही है इसलिए 1.2 मीटर ही लेंगे। तो अब तीनों डिस्टेंस मुझे समझ में आ गए। एक बार इनका थोड़ा बहुत हम फॉर्मूला लिखते हैं, ठीक है। तो पहले हम डी वन डिस्टेंस की बात करते हैं। देखिए डिस्टेंस है तो वेलोसिटी इनटू टाइम होगा। अब वेलोसिटी किसकी लेनी है? जब मैम आप ए व्हीकल जो बी को फॉलो कर रहा था, जो आपने इस डायग्राम में दिखाया कि आप इसको फॉलो कर रहे हो, तो मैंने यहाँ पर क्या मान लिया है, अगर फॉलो करेंगे तो हमें आगे वाली व्हीकल के बराबर ही स्पीड से चलना पड़ेगा। अगर मैं किसी को फॉलो कर रही हूँ, किसी गाड़ी को फॉलो कर रही हूँ, जितनी स्पीड पे वो चल रही है उसी स्पीड पे मुझे चलना पड़ेगा। तो एज्यूम कर लिया कि इस टाइम पे गाड़ी ए की स्पीड भी बी के बराबर हो गई है, तभी तो हम उसको फॉलो कर पा रहे हैं। तो दोनों की स्पीड बराबर है। तो फॉलो करते हुए जो डिस्टेंस ट्रेवल होगा उसमें स्पीड किसकी आएगी?
स्लो मूविंग व्हीकल की स्पीड आएगी, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, D one distance is V B into reaction time. अब मुझे आप बताओ रिएक्शन टाइम कितना लेंगे यहाँ पर? यहाँ रिएक्शन टाइम का मतलब क्या हो गया? स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस में रिएक्शन टाइम का मतलब होता था कि आपका पैर ब्रेक पर जब गया, मतलब आपने सामने वाली सिचुएशन को देख के रिएक्ट किया। और यहाँ पर रिएक्शन टाइम का मतलब क्या है, जब सामने वाली लेन या सामने वाली सिचुएशन को देखकर मेरा पैर एक्सेलरेटर पर जा रहा है, क्योंकि मुझे अब गाड़ी को क्या करना है, एक्सेलरेट करना है, स्पीड बढ़ानी है। तो अब मेरा रिएक्शन टाइम क्या होगा, फॉलो करने के बाद जैसे ही पैर एक्सेलरेटर पर गया तो इसका मतलब वो रिएक्शन था। तो कितना लेते हैं, वेरी गुड। अगर ये नहीं दिया हो तो रिएक्शन टाइम हमें दो सेकेंड लेकर चलना है, और वी बी स्मॉल we है तो मतलब यूनिट मीटर पर सेकेंड में है। अगर किलोमीटर पर आवर में होती तो 0.278 capital V B into T R लिख सकते थे। ये मेरा फॉर्मूला बन गया डी वन डिस्टेंस को निकालने के लिए, ये फॉर्मूला बन गया डी वन डिस्टेंस को निकालने का, ठीक है। अब लिखते हैं डी टू डिस्टेंस की कहानी। डी टू डिस्टेंस कौन सा डिस्टेंस था? डी टू मेरा वो एक्चुअल डिस्टेंस है, अगर मैं ध्यान से देखूं, जिस टाइम पे आप अपनी गाड़ी को साइड पर लेकर आए, मतलब दूसरी लेन पे लाए, एक्सेलरेट की, वापिस अपनी लेन पे गए, तो स्पेसिंग एक एस आ रही है, एक बी डिस्टेंस आ रहा है जो स्लो व्हीकल ने ट्रेवल किया है यहाँ से यहाँ तक, और एक एस डिस्टेंस आ रहा है। तो इस डी टू डिस्टेंस में कौन कौन से डिस्टेंस आए, बी प्लस टू एस। इसमें कौन से डिस्टेंस आए, बी प्लस टू एस। तो मैं यहाँ पर क्या लिख सकती हूँ, बी प्लस टू एस। आप अब मेरे साथ साथ आंसर करते रहेंगे, आपको समझ में आ जाएगा, मुश्किल नहीं है ये। अब मैं सबसे पहले ना यहाँ पर स्पेसिंग की बात कर रही हूँ, ध्यान से देखना। सबसे पहले मैं स्पेसिंग की बात कर रही हूँ। ये व्हीकल थी, ये इससे आगे वाली व्हीकल थी, इनके बीच स्पेसिंग मान लेते हैं एस है, इनके बीच स्पेसिंग मान लेते हैं एस है। इस स्पेसिंग में क्या क्या आ रहा है मैम, यहाँ से लेकर यहाँ तक लेंथ ऑफ व्हीकल एल, यहाँ से लेकर यहाँ तक लेंथ ऑफ व्हीकल एल। इस स्पेसिंग में आधा लेंथ पिछली वाली व्हीकल का आ रहा है, आधा लेंथ आगे वाली व्हीकल का आ रहा है। तो जब मुझे एस निकालना है किसके बराबर होगा, एक तो इन दोनों व्हीकल के बीच का गैप जिसको मैंने एक्स मान लिया, और मैम दूसरा L by two plus L by two आप एस एल लिख सकते हो, लिख सकते हैं कि नहीं? तो ये आ जाएगा एक्स प्लस एल, ठीक है। और ये एल की वैल्यू कितनी लेते हैं अगर नहीं दी हो तो आईआरसी बोलता है अगर लेंथ ऑफ व्हील बेस नहीं दी है आप इसको छह मीटर ले सकते हो। दूसरी चीज क्या आती है, ये दोनों के बीच का जो डिस्टेंस x हमने लिखा, या फिर मैं इसको गैप बोल सकती हूँ। ये गैप क्या है, गैप कुछ नहीं है मैम, डिस्टेंस ही है। और अगर डिस्टेंस ही है तो किसके बराबर होगा, वेलोसिटी इंटू टाइम के बराबर ही होगा।
और जब मेरी गाड़ी पिछली आगे वाली गाड़ी से कुछ स्पेस मेंटेन करके चली थी तो उसने अपनी स्पीड स्लो करी हुई थी। हम ओवरटेक करने वाले हैं अभी, ठीक है, हम ओवरटेक वाले, मतलब हम ओवरटेक करने वाली गाड़ी में बैठे हैं, हमने अपनी गाड़ी को स्लो किया हुआ है, हम आगे वाली गाड़ी को फॉलो कर रहे थे, तो हमने उससे कुछ स्पेस मेंटेन किया है। तो इस टाइम पे हमारी स्पीड कितनी है, इस टाइम पे हमारी स्पीड कितनी है, जितनी स्लो वाली गाड़ी की थी, तो स्पीड कितनी आ जाएगी, वी बी, बी व्हीकल की स्पीड, ठीक है। एक बात याद रखना, पूरे फॉर्मूला में हमें स्पीड वी बी की ही लेनी है, एक ही जगह आएगी सी वाली व्हीकल की स्पीड। अब क्या आता है, अब मैम ये तो हम समझ आ गया कि गैप इज डिस्टेंस, और डिस्टेंस का मतलब होगा ये डिस्टेंस निकालना है तो वेलोसिटी इनटू टाइम। पीछे चल रहा था ए व्हीकल, आगे है बी, इसकी स्पीड हमने कंसीडर करी स्लो व्हीकल के बराबर। अब एक और टाइम है, ये टाइम कितना मानना है या ये कौन सा रिएक्शन टाइम है, ये भी एक छोटा सा रिएक्शन टाइम है जिसको हम पॉइंट सेवन सेकेंड्स लेते हैं। और ये कौन सा टाइम है, जैसे अगर आप मान लो गाड़ी चला रहे हो, आप आगे स्लो व्हीकल को फॉलो कर रहे थे, सडनली उस स्लो व्हीकल ने ब्रेक लगा दी, सडनली उसने ब्रेक लगा दी। अब आप इमेजिन कीजिए कंडीशन, आप एक गाड़ी के पीछे हो, आगे एक ट्रक है जो स्लो गाड़ी है, आपकी गाड़ी उसके पीछे है, आपने उसके और अपने बीच में एक स्पेस रखा हुआ है मेंटेन करके, ठीक है। सडनली आगे वाली ने ब्रेक लगाई, क्या उसी टाइम आपको ब्रेक लगानी पड़ेगी? नहीं तो आपकी गाड़ी की टक्कर हो जाएगी आगे वाली से। आपको सडनली जैसे ही उसने रिएक्ट किया आपको फ्रैक्शन ऑफ सेकंड्स में रुकना पड़ेगा। तो अब जो रिएक्शन टाइम है कि आगे वाली ने अगर कुछ भी किया तो आपको एकदम रुकना पड़ेगा, वो रिएक्शन टाइम कम होना चाहिए, उसमें हम ज्यादा टाइम नहीं ले सकते। तो वो रिएक्शन टाइम यहाँ पर जो हम कंसीडर कर रहे हैं वो टाइम कितना है, पॉइंट सेवन सेकेंड्स, जो कि बहुत कम है, है ना। तो ये लेते हैं हम पॉइंट सेवन सेकेंड्स। तो मतलब मैंने सिंपल सा क्या याद रखना है, ये जो स्पेसिंग अगर हम निकालेंगे ये किसके बराबर होती है, x प्लस एल, और x किसके बराबर है, point seven V B plus six. ये मेरे पास फॉर्मूला आ गया स्पेसिंग को कैलकुलेट करने का, point seven V B plus six. तो अगर मुझे स्पेसिंग लिखना है s इज इक्वल्स टू, ठीक है, थोड़ा एक्सप्लेन कर दिया आपको, s is equals to point seven V B plus six, और इस फॉर्मूला में जो स्पीड है वो मीटर पर सेकंड में है, वी बी जो है वो हमारा मीटर पर सेकंड में है। समझ में तो आ रहा है ना, फॉर्मूले लिखते रहना आप साथ साथ, तभी क्वेश्चन कर पाओगे अभी लास्ट में। पॉइंट सेवन सेकेंड्स, ठीक है। अगर मैम ये स्पीड किलोमीटर पर आवर में हो तो क्या करना पड़ेगा, S is equals to point two seven eight multiply, मतलब आपको सिर्फ पॉइंट टू सेवन एट से ही तो मल्टीप्लाई करना है, कैपिटल वी बी प्लस सिक्स, और जब इसको मल्टीप्लाई कर दोगे तो आपके पास वैल्यू आएगी point two V B plus six. ये फॉर्मूला कैसे बना, अगर स्पीड मेरी, अगर स्पीड मेरी किसके बराबर है, अगर स्पीड मेरी किलोमीटर पर आवर में है, तो यहाँ से मैं क्या निकालती हूँ, यहाँ से मैं स्पेसिंग निकालती हूँ, ठीक है। यहाँ से हम क्या कैलकुलेट करते हैं, स्पेसिंग निकालते हैं। क्लियर हो गया है ना? नहीं नहीं इतना देखिए, डी वन डिस्टेंस निकाला, एस मैंने एक्सप्लेन किया, अंकित मौर्य लिख रहे हैं हार्ड लग रहा है, फॉर्मूला थोड़े ज्यादा है, मैं बस समझा रही हूँ वो आया कैसे है। ओएसडी को अगर आप लोग लास्ट में याद ना रख पाओ तो कोई बात नहीं, पर यहाँ से सवाल आ सकता है, इसलिए जरूरी है क्रैश कोर्स में समझाना। कोई स्पेस हेडवे पूछ सकता है निकालने को, डी टू डिस्टेंस निकालने को बोल सकता है। एक दो बार थोड़ा सा फॉर्मूला लिखोगे, अभी कुछ क्वेश्चंस करोगे तो आप एक एक करके मतलब उस चीज को ना समझ लोगे तो मुश्किल नहीं लगेगा। पहली बार देखोगे तो लग रहा होगा ज्यादा फॉर्मूलाज है। <clears throat> अच्छा देखो, एस हो गया point two V B plus six. अब क्या बचा इस डी टू को निकालने के लिए? एस मैंने निकाल लिया, मुझे बी निकालना है। अब एक बार ध्यान से देखना है इस डायग्राम को, ये बी कौन सा डिस्टेंस है, यहां से लेकर यहां तक का, ये वाला डिस्टेंस को बी बोला है। अगेन मैम इस बी डिस्टेंस को निकालना है तो डिस्टेंस किसके बराबर होगा, velocity into time. D is velocity into time. मुझे बताओ अगेन ये जो डिस्टेंस है इसमें वेलोसिटी हमें कौन सी लेनी पड़ेगी, किस व्हीकल की स्पीड लेनी पड़ेगी, बी व्हीकल की या ए व्हीकल की? तो मैम यहाँ पर जो डिस्टेंस निकाला उसमें भी स्लो व्हीकल की ही स्पीड आएगी वीबी, लेकिन अब यहाँ रिएक्शन टाइम नहीं आएगा। रिएक्शन टाइम का मतलब था एक्सेलरेट करना, वो तो इधर मान लिया है हमने। अब यहाँ पर आएगा overtaking time, capital T overtaking time. अब ध्यान देना मेरी बात पे, <clears throat> ए व्हीकल यहां से साइड आया, दूसरी लेन में उसने एक्सेलरेट किया, अपनी लाइन में वापस गया। क्या इस पूरी प्रोसेस में कुछ टाइम लगा होगा? क्या इस पूरी प्रोसेस में कुछ टाइम लगा होगा? और अगर मैं आपको बोलूं आपको किसी गाड़ी से ओवरटेक करना है तो इस पूरी प्रोसेस में एक्चुअल में जो ओवरटेकिंग हो रही है वो तो यही हो रही है कि आपका दूसरी लेन में जाना, स्पीड बढ़ाना, अपनी लेन में आना। तो इस पूरी प्रोसेस में जो टाइम लगा उस टाइम को बोलते हैं ओवरटेकिंग टाइम। इस टाइम को क्या बोलते हैं? Overtaking time. पूरी प्रोसेस में जो टाइम लगेगा, अब इसको पूरी प्रोसेस में जितना टाइम लगा उतने टाइम में बेचारा बी वाला जो व्हीकल है वो यहां से यहां तक चला। तो इस पूरे टाइम में बी यहां से यहां तक चला, तो ओवरटेकिंग टाइम में इसने यहां से यहां तक जो चला है वो वाला डिस्टेंस कैसे निकाल लेंगे, इसकी स्पीड मल्टीप्लाई ओवरटेकिंग टाइम। समझ गए? कैपिटल टी कौन सा टाइम है? ओवरटेकिंग टाइम, जो एक्चुअल में व्हीकल को ओवरटेक करने में लगेगा। तो मैं यहां पर क्या लिख सकती हूँ कि मेरा बी जो है वो किसके बराबर होगा, VB into capital T. Capital T किसके बराबर है? कैपिटल टी है हमारा ओवरटेक करने में टोटल कितना टाइम लगा। तो इसका मतलब अब मैं डी टू डिस्टेंस को लिख सकती हूँ, D two is equals to B किसके बराबर होगा, V B into T plus two S. S कैसे निकालना है वो मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया ऑलरेडी। तो डी टू मेरा ये आ गया, ठीक है, ये आ गया। इसको आप किलोमीटर पर आवर में कन्वर्ट करके लिख सकते हो, कुछ भी नहीं है। डी टू को आप पॉइंट टू सेवन एट लिख लीजिए, कैपिटल वी लिख लीजिए, टी लिख लीजिए, टू एस। अब देखिए एक लास्ट चीज यहाँ पर रह गई समझने को, वो है ओवरटेकिंग टाइम कैसे निकालना है। हो सकता है आपसे पेपर में सिर्फ ओवरटेकिंग टाइम पूछ ले। ओवरटेकिंग टाइम कैसे निकालना है, किसके बराबर होगा, under root of four S upon A. ये फॉर्मूला है, याद रखना है। एस ऑलरेडी स्पेस आप निकाल चुके हो। अब क्योंकि मेरी गाड़ी अगर मुझे ओवरटेक करवानी है तो एक्सेलरेट करनी पड़ेगी, तो स्मॉल ए यहाँ पर एक्सेलरेशन है और ये क्वेश्चन में दिया होगा। और मुझे बताएँगे आप लोग एक्सेलरेशन की यूनिट क्या होगी, मुझे बताएँगे एक्सेलरेशन की यूनिट क्या होगी। सिंपल लग रहा है, हाँ, ध्यान सारा यहीं रखना पड़ेगा। आज अगर ध्यान इधर उधर गया तो पता ही नहीं चलेगा कि कहाँ जा रही है क्लास, कहाँ से फॉर्मूला आ रहा है, अगर थोड़ा सा भी इधर उधर ध्यान चला गया। मीटर स्क्वायर पर सेकेंड कैसे हो सकता है? मुझे एक्सेलरेशन की सिर्फ यूनिट बताओ। <clears throat> Acceleration is velocity upon time, तो वेलोसिटी मीटर पर सेकेंड होता है डिवाइड बाय टाइम, तो इसका मतलब इसकी यूनिट क्या होगी? इसका मतलब मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, इसका मतलब मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो मैम एक्सेलरेशन अगर आप यहाँ लिखते हो मीटर पर सेकेंड स्क्वायर एक, और एस जो है दैट इज स्पेस हेडवे वो मीटर में होगा, तो मीटर से मीटर कैंसिल होगा, सेकेंड स्क्वायर ऊपर आएगा, इसका अंडर रूट बनेगा, तो टाइम मेरा यहाँ पर किसमें निकल कर आएगा, मेरा टाइम सेकंड में निकल कर आएगा। ठीक है, बाकी हमारा क्वेश्चन अभी मैं करवाऊँगी आपको, आपको और क्लैरिटी हो जाएगी। तो ये हमारा ओवरटेकिंग टाइम हो गया। ओवरटेकिंग साइड डिस्टेंस में लास्ट चीज बची है, तीसरा डिस्टेंस। क्या ये डी थ्री डिस्टेंस का फॉर्मूला कोई मुझे बता सकता है? सामने से जो व्हीकल आ रही थी, सामने से जो व्हीकल आ रही है उसने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया ओवरटेकिंग टाइम ड्यूरेशन के अलोंग। मतलब जब मेरी पूरी गाड़ी ए इधर से यहाँ से जाकर यहाँ पहुँच गई, उस पूरे टाइम में सामने से आने वाली व्हीकल ने जो डिस्टेंस ट्रेवल किया वो डिस्टेंस डी थ्री है। बताओ डी थ्री किसके बराबर होगा? टी कौन सा आएगा? कैपिटल टी आएगा। ठीक है, टी कौन सा आएगा? सही बता रहे हो, टी आर नहीं आएगा, रविशंकर रिएक्शन नहीं, ओवरटेकिंग टाइम आएगा। तो मैं यहाँ पर क्या लिखूँगी, डी थ्री किसके बराबर हो गया, V C into capital T. ठीक है, ओवरटेकिंग टाइम के दौरान सी व्हीकल ने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया। तो यहाँ पर तीसरा जो सी व्हीकल के लिए लिख लिया डी थ्री is VC into capital T. और मैम अगर आपने इसको किलोमीटर पे लिखना है तो आप क्या करिए, point two seven eight capital V C into T, ठीक है, क्लियर है। तो तीनों डिस्टेंस हमने निकाल लिए और यहाँ से मैं बोल सकती हूँ कि मेरा जो ओवरटेकिंग साइड डिस्टेंस होगा वो इन तीनों डिस्टेंस के सम के बराबर होगा, लेकिन तभी, तभी अगर, अगर सामने से कोई व्हीकल आ रही हो, मतलब अगर हमारा टू वे ट्रैफिक हो, टू वे ट्रैफिक हो, दो दूसरी तरफ से भी गाड़ी आ रही है, सामने मानो सामने से कोई गाड़ी आ ही नहीं रही है, तो उस केस में ओवरटेक करने में कम टाइम लगता है या ज्यादा? भाई हम आराम से अपनी लेन में चल रहे थे, दूसरी साइड से कोई गाड़ी आनी ही नहीं है, तो उसमें ओवरटेक करने में कम टाइम लगेगा, ओवरटेक करने में कम टाइम लगेगा। तो उस केस में ओवरटेकिंग साइड डिस्टेंस में ऑब्वियस सी बात है डिस्टेंस भी कम रिक्वायर होगा, तो D1 प्लस D2 ही कंसीडर करना है, D3 को नहीं मानेंगे, ठीक है। उसमें अगर हमारा वन वे ट्रैफिक है, एक ही डायरेक्शन में गाड़ी चल रही है, तो D3 उसमें क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। लेकिन सभी रोड्स में हम ओवरटेकिंग साइड डिस्टेंस प्रोवाइड नहीं कर सकते। तो अगर कोई ऐसा रोड है, आप इतना डिस्टेंस ओवरटेकिंग जब उसको डिजाइन कर रहे हो, अगर आप ओएसडी नहीं प्रोवाइड करवा पा रहे, अगर ओएसडी प्रोवाइड नहीं करवा पा रहे तो वहां पर क्या प्रोवाइड करना पड़ता है, एक सेकेंड ऑप्शन है कि अगर हम ये नहीं कर पा रहे तो हम ये इस ऑप्शन पर जाएंगे। आप बताएंगे, मुझे पता है आप लोगों को आता है कि अगर मैं ओवरटेकिंग साइड डिस्टेंस नहीं प्रोवाइड करवा पा रही तो उन रोड्स पे मुझे क्या प्रोवाइड करना होता है, मेरा सेकंड ऑप्शन क्या है। एक ऑप्शन तो आईएसडी है, इसके अलावा ओवरटेकिंग जोन, बिल्कुल सही बताया। तो हम वहां पर क्या प्रोवाइड करते हैं, वहां प्रोवाइड करते हैं overtaking zone. Overtaking zone, overtaking zone क्या है, इसके बाद तीसरा आ जाएगा आईएसडी, जो आपने बताया वो सही था, ठीक है। अब ओवरटेकिंग जोन पता क्या है, मान लो ये एक रोड था ऐसे, अब ओवरटेक करने के लिए क्या चाहिए मैम, ओवरटेक करने के लिए जगह भी तो चाहिए कि सामने से जो गाड़ी आ रही है वो भी सफिशिएंट डिस्टेंस पहले दिख जाए और मेरी गाड़ी ओवरटेक करे। तो एक मिनट मुझे यहाँ पर एक डायग्राम बनाने दो। Overtaking zone start, overtaking zone end. आप देख रहे हो मैंने एक डायग्राम बनाया, इसमें क्या है, यहाँ से आ रही है व्हीकल इस डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन में आ रही है। तो क्या हुआ कि जब गाड़ी इस वाली मतलब यहाँ वाले रोड पर चल रही थी ना, तो उसको इतना डिस्टेंस विजिबल ही नहीं था, मतलब वो ओवरटेक कर ही नहीं पा रही थी स्लो व्हीकल से।
तो हमने क्या किया, किसी पर्टिकुलर रोड की लेंथ के लिए यहां से यहां तक रोड की विड्थ को बढ़ा दिया। रोड की विड्थ को इसलिए बढ़ाया ताकि अगर कोई गाड़ी इस सेक्शन में ओवरटेक नहीं कर पा रही थी तो वो यहां कर पाए। तो जहां अपने जिस लेंथ के लिए रोड की विड्थ बढ़ाई, इस जोन को नाम क्या दे दिया, इस जोन को नाम दे दिया ओवरटेकिंग जोन। इस जोन को नाम दे दिया ओवरटेकिंग जोन, मतलब जहां मौका मिलेगा स्लो गाड़ी से ओवरटेक होने के लिए। समझ गए? अगर ओवरटेकिंग जोन आएगा तो मुझे प-, थोड़ा प-, देर पहले अवेयर हो जानी चाहिए मैं कि भाई मैं ओवरटेक कर सकती हूँ आगे जाकर। तो इसीलिए जब ये ओवरटेकिंग जोन स्टार्ट होना होगा यहाँ से, उससे थोड़ी देर पहले एक बोर्ड लगा होगा जिसमें लिखा होगा ओवरटेकिंग जोन स्टार्ट, और जब ये एंड होना होगा तो उसमें भी पहले ही मेंशन होगा कि अब जिसने ओवरटेक करना था कर लिया, आगे आपको अपनी स्पीड स्लो करनी पड़ेगी क्योंकि ओवरटेकिंग जोन एंड हो रहा है। तो यहां से लेकर यहां तक ओवरटेकिंग जोन की जो लेंथ होती है, तो हम अगर ओवरटेकिंग जोन देंगे तो आईआरसी बोलता है कि minimum length of overtaking zone कितनी होती है, कोई बता सकता है? What is the minimum length of, अब मेरे पूछने से पहले ही बता देते हो आप लोग। Minimum length of overtaking zone is 3 times of overtaking sight distance and maximum या डिजायरेबल जो हम प्रोवाइड करना चाहते हैं, desirable length of overtaking zone is 5 times of overtaking sight distance. तो ये आपका एग्जाम का क्वेश्चन भी है कि ओवरटेकिंग जोन की मिनिमम लेंथ और डिजायरेबल लेंथ कितनी कितनी होती है, पेपर के लिए याद रखना है सबको, ठीक है। ये पेपर में पूछा जाता है मिनिमम लेंथ भी और डिजायरेबल लेंथ भी। तो इसका मतलब अगर प्रोवाइड करना है तो 3 to 5 times of overtaking sight distance के बराबर इसकी लेंथ आपको देनी पड़ेगी, ठीक है। अब ये तो बात आ गई ओवरटेकिंग जोन की, लेकिन ओवरटेकिंग जोन में भी हम लोग अब कई जगह पर प्रोवाइड नहीं कर सकते, इतना एरिया ही अवेलेबल नहीं है, इतना लैंड ही नहीं है हमारे पास। तो अब हमें क्या करना पड़ेगा, तीसरे ऑप्शन पर जाना पड़ेगा जो आपने पहले ही बता दिया है, है ना। मेंस में आया था, बिल्कुल मेंस में अच्छी खासियत ये थी कि 20 नंबर का क्वेश्चन आता था, बढ़िया से अगर आता है तो आपको उसके नंबर 15 भी मिल जाते थे, 20 भी। अब कंपटीशन बढ़ गया है, सीबीटी 2 है तो अब आपका वो वाला काम नहीं चलेगा, सुंदर सुंदर डायग्राम बना के नंबर मिलना। अब तो आपको क्वेश्चंस करने पड़ेंगे तब मार्क्स मिलेंगे। चलिए, तो मैं क्या कह रही थी, ओवरटेकिंग जोन की लेंथ हमने देख ली। अगर हम ओवरटेकिंग साइट डिस्टेंस प्रोवाइड नहीं कर पा रहे हैं उस केस में देते हैं इंटरमीडिएट साइट डिस्टेंस, ठीक है।
मतलब ओवरटेकिंग साइट डिस्टेंस से थोड़ा सा कम साइट डिस्टेंस अवेलेबल करवा देते हैं रोड पर। तो क्या लिखा है, if at a stretch of road OSD can not be provided as suggested by IRC, तो अगर हम ओएसडी नहीं प्रोवाइड करवा पा रहे जितना आईआरसी ने सजेस्ट किया है, so in such cases sight distance is known as intermediate sight distance, जो कि किसके बराबर होता है, आईएसडी। बहुत बार स्टेट एग्जाम में आया है, एसएसडी आपको दिया होता है और बोलते हैं आईएसडी निकालो, तो ये 2 times of stopping sight distance के बराबर होगा। और ध्यान रखना, इसकी जरूरत हमें कब पड़ी, जब हम ओएसडी नहीं दे पा रहे हैं। ओएसडी में ड्राइवर की आई का लेवल और ऑब्स्ट्रक्शन की हाइट कितनी होती थी, दोनों ही 1.2 मीटर होती थी। तो अगर आईएसडी में पूछा, अगर आपको आईएसडी में पूछा कि ड्राइवर की आई का लेवल और ऑब्जेक्ट की हाइट कितनी कितनी लेनी है, तो आंसर क्या होगा, इस केस में ये दोनों वैल्यूज कितनी होंगी, सेम 1.2 मीटर होगी। आईएसडी हमारा 2 time of stopping sight distance के बराबर होता है और कब प्रोवाइड करेंगे, जब आप ओवरटेकिंग साइट डिस्टेंस नहीं प्रोवाइड करवा पा रहे, ठीक है। तो ये हो गए 3 साइट डिस्टेंस कवर। और लास्ट जो साइट डिस्टेंस आता है, लास्ट जो साइट डिस्टेंस आता है वो है हमारा हेडलाइट साइट डिस्टेंस। लास्ट जो headlight, headlight sight distance, headlight sight distance, headlight sight distance किसके बराबर होगा, कुछ नहीं है, ये सेम हमारा स्टॉपिंग साइट डिस्टेंस के बराबर है, लेकिन अगर हम रात का टाइम कंसीडर करें तो ठीक है, ये हमारा किसके बराबर है, एचएसडी। एचएसडी मेरा स्टॉपिंग साइट डिस्टेंस के बराबर है, लेकिन कौन सी कंडीशन मानकर चल रहे हैं, कंडीशन हम रात की लेकर चल रहे हैं कि भाई रात को अगर गाड़ी चला रहे हो, रोड की लेंथ के अलोंग कितना डिस्टेंस क्लियरली विजिबल है कि आप सेफली अपनी गाड़ी को स्टॉप कर सको, तो वो जो डिस्टेंस आएगा, बस हमने रात की कंडीशन ले ली है तो वो हमारा एचएसडी है। बिल्कुल वो हम वैली कर्व में आगे जरूर डिस्कस करेंगे मयंक, ठीक है। तो एचएसडी मेरा एसएसडी के बराबर होता है। तो हमारे सारे स्टॉपिंग साइट डिस्टेंस मैंने आपको समझा दिए, ठीक है। एक आपको, अ, लास्ट चीज बता देती हूँ, अगर मेरी गाड़ी किसी इंटरसेक्शन पर है, अगर मेरी गाड़ी किसी इंटरसेक्शन पर है, इंटरसेक्शन का मतलब जहां पर दो या दो से ज्यादा रोड्स आपस में मिलते हैं, ठीक है। इस तरीके से हमारा कोई केस है और इतना अच्छा नहीं बना पाई, लेकिन आपको चीज समझ में आ जाएगी जो बतानी है। अगर कोई इंटरसेक्शन है, ये रोड और ये रोड आपस में मिल रहा है और यहाँ पर कोई स्ट्रक्चर बना हुआ था, कोई बिल्डिंग बनी हुई है, तो कोई गाड़ी जैसे ही इस पॉइंट पे पहुंचती है, इसको यहाँ से आने वाली व्हीकल जो है दिखाई देने लग गई, इसको यहाँ से आ-, दिखाई देने लग गई ये गाड़ी, ठीक है। क्यों दिखाई देने लग गई? क्योंकि जो भी स्ट्रक्चर है वो इस लाइन से पीछे बने हैं। और किस लाइन से पीछे बनाए जाते हैं किसी भी तरीके की बिल्डिंग, किस लाइन से पीछे बनाई जाती है किसी भी तरीके की बिल्डिंग? तो आप बोलेंगे मैम बिल्डिंग लाइन से पीछे बनाई जाती है, है ना। तो क्या हुआ, ये गाड़ी इस वाली गाड़ी को देख पा रही है साइड से, लेकिन ये नहीं होगा हमारा स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस। अगर मुझे एसएसडी निकालना है तो क्या करना पड़ेगा, रोड की लेंथ के अलोंग यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस इस वाली व्हीकल के लिए, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस इस वाली व्हीकल के लिए। तो एक साइड डिस्टेंस एसएसडी वन इस व्हीकल के लिए आएगा, एक साइड डिस्टेंस एसएसडी टू इस वाली व्हीकल के लिए आएगा। तो स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस जब यहाँ देखूंगी तो एसएसडी वन इस व्हीकल के लिए अलग से निकलेगा, इस व्हीकल के लिए अलग से निकलेगा, जब व्हीकल इंटरसेक्शन पर मिल रही है। और यहाँ जो ये ट्रायंगल बनता हुआ दिख रहा है आपको, यहाँ जो ये ट्रायंगल बनता हुआ दिख रहा है ये वाला, इस ट्रायंगल को बोला जाता है साइट ट्रायंगल। इस ट्रायंगल को क्या बोल-, बोला जाता है, साइट ट्रायंगल। तो यहाँ पर दोनों व्हीकल के लिए साइट डिस्टेंस अलग से होगा, एसएसडी वन और इस वाली व्हीकल के लिए एसएसडी टू। तो इसको कई बार लोग, अ, नाम क्या मेंशन कर देते हैं, sight distance at intersection, sight distance at intersection. तो समझ में आ गया कि जो एग्जाम में क्वेश्चन आया था और पूछा था कितनी तरह के साइट डिस्टेंस होते हैं, जो अभी आप कमेंट सेक्शन में कह रहा था कोई, नाम मैं भूल गई, तो इसलिए वो पांच वहां पर ना-, नाम दिए हुए थे। ठीक है, क्लियर है। <clears throat> चलिए, तो अब सारे साइट डिस्टेंस हमने खत्म कर लिए हैं। <clears throat> और अब एक थोड़ा सा आइडिया हॉरिजॉन्टल अलाइनमेंट का लेते हैं और फिर क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। ठीक है, एक जनरल सा आइडिया लेंगे, ज्यादा डिटेल हम कल देखेंगे उसकी, और फिर हम, अ, क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे। आज की क्लास में हमने जो जो चीजें सीखी। ठीक है, देखो पांच क्या आएंगे, stopping sight distance, overtaking sight distance, intermediate sight distance, headlight sight distance और साइट डिस्टेंस एट इंटरसेक्शन। पांच हो गए। ठीक है, अब पांच हो गए, क्लियर है। साइट डिस्टेंस एट इंटरसेक्शन, ये वाला भी साइट डिस्टेंस कंसीडर करोगे क्योंकि इंटरसेक्शन पे, मतलब इसके अलावा और कोई नाम नहीं है, ये पांच नाम ही है। ओके, चलिए अब मैं क्या कह रही थी, एक बेसिक सा आइडिया लेते हैं कुछ कुछ टर्म्स का, फिर हम इसको आगे कंटिन्यू कल कर पाए ताकि, ठीक है, कल हमारा टाइम जो है वो थोड़ा सुपर एलिवेशन में जाएगा, इसलिए आपको ये चीज एक्सप्लेन करनी है। तो अभी तक तो क्या था कि Geometric Design of Highway में एक था क्रॉस सेक्शनल एलिमेंट, दूसरा था साइट डिस्टेंस, दोनों पढ़ लिए। तीसरा है कि जब मेरी गाड़ी एक हॉरिजॉन्टल कर्व पे आती है, तो हॉरिजॉन्टल कर्व मतलब इस तरीके के मोड़, मोड़ पर कभी आपने गाड़ी चलाई होगी, तो हॉरिजॉन्टल कर्व पर हमारी व्हीकल एंटर हो रही है।
तो उस वजह से जब मेरी गाड़ी हॉरिजॉन्टल कर्व पे आएगी, उस पर कौन से फोर्सेस लगेंगे उस पर, जिसकी वजह से वहाँ वो गाड़ी अनस्टेबल हो सकती है, या मैं हॉरिजॉन्टल कर्व पे और कौन सी चीज़ों को डिजाइन करना चाहूंगी, वो सब हम इस टॉपिक में पढ़ते हैं। तो आपको मैंने इस सर्वे में भी पढ़ाया था, हॉरिजॉन्टल कर्व कब प्रोवाइड किए जाते हैं, जब डायरेक्शन चेंज करनी हो, और अगर ग्रेडियंट चेंज करना हो तो कौन से कर्व प्रोवाइड होते हैं, बताना जरा। टाइम हुआ है या नहीं, आप लोग थोड़ी ना मुझे बताओगे। हाँ, तो मैं क्या बोल रही हूँ, जब मुझे डायरेक्शन चेंज करनी है, जब रोड पर डायरेक्शन चेंज होने की बात होगी कि मुझे रोड पर सिर्फ डायरेक्शन चेंज करनी है, तो वहां जो कर्व दिया जाएगा वो कौन सा कर्व है, हॉरिजॉन्टल कर्व। जब मैं बात कर रही हूँ अलाइनमेंट चेंज होने की, अलाइनमेंट सॉरी, जब मैं बात कर रही हूँ ग्रेडियंट चेंज होने की, ग्रेडियंट चेंज होने की या स्लोप चेंज होने की, जो कर्व दिए जाते हैं वो कौन से कर्व हैं, वर्टिकल कर्व। तो एक टॉपिक आएगा हॉरिजॉन्टल कर्व का, एक टॉपिक आएगा वर्टिकल कर्व का। अब क्या था कि जब मेरी गाड़ी इस तरीके से एक स्ट्रेट रोड वाले सेक्शन पर चल रही थी, इस पे और कोई फोर्स नहीं लग रही एक्सेप्ट इसका वेट, इसका वेट लग रहा था नीचे की तरफ डाउनवर्ड डायरेक्शन में डब्ल्यू, ठीक है। लेकिन जब मेरा व्हीकल ऐसे एक हॉरिजॉन्टल कर्व पे आता है तो इस पर डाउनवर्ड डायरेक्शन में एक वेट तो एक्ट कर ही रहा है, लेकिन जहां पर भी मेरी गाड़ी का सीजी होगा, सीजी समझते हो, तो जहां पर भी व्हीकल का सेंटर ऑफ ग्रेविटी लाई कर रहा होगा वहां से बाहर की तरफ एक फोर्स यहां पर एक्ट करेगी हमारी व्हीकल के ऊपर, और बाहर की तरफ जो फोर्स एक्ट कर रही है वो कौन सी फोर्स है, जैसा आपने बताया वो है centrifugal force. Centrifugal force CG से आउटवर्ड डायरेक्शन में, ये कौन सी फोर्स हो गई, सेंट्रीफ्यूगल, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। और इस सेंट्रीफ्यूगल फोर्स की वजह से हमारी व्हीकल अनस्टेबल होती है। कैसे होती है थोड़ा समझते हैं। वो समझने से पहले ये जो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स बाहर की तरफ लग रही है ना, इसको हम P से डिनोट करेंगे। ये जो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स बाहर की तरफ लग रही है इसको हम P से डिनोट करते हैं। और आपसे पेपर में सेंट्रीफ्यूगल फोर्स का फॉर्मूला पूछा जा सकता है, कुछ नहीं है। Centrifugal force is M V square upon R. M क्या हो जाएगा, मास ऑफ व्हीकल, वी हो जाएगा गाड़ी की स्पीड, आर हो जाएगा कर्व का रेडियस। कर्व का रेडियस का मतलब ये होगा, अगर ये एक हॉरिजॉन्टल कर्व है, ये कर्व का सेंटर है, जहां पर भी रोड की सेंटर लाइन है, तो रोड के ये कर्व, ये मान लीजिए मैम इससे आप एक सर्कल बनाती तो यही रेडियस आप जो सेंटर लाइन तक लेंगे उस रेडियस को कंसीडर करेंगे, क्योंकि यहाँ पर दो रेडियस आ रहे हैं, एक रोड के इनर एज का और एक रोड के आउटर एज का। आप कौन सा रेडियस लेंगे, जो रोड की सेंटर लाइन के अलोंग होगा, ठीक है।
अब देखिए, क्या आप ये फॉर्मूला जानते हैं कि W is m into g के बराबर होता है? कि अगर हमें वेट निकालना है तो वो mass into acceleration due to gravity के बराबर होता है। ये फॉर्मूला पढ़ा है आपने कभी? अगर पढ़ा है तो यहीं से मैं क्या कर सकती हूँ, मास को weight upon acceleration due to gravity के बराबर लिख सकती हूँ कि मास मेरा W बाय जी के बराबर होगा। क्यों लिखा? क्योंकि एक नई टर्म है जहां से हमें सवाल पूछे जाते हैं और हमें सीखनी है। तो हमें सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के फॉर्मूला में P is equals to m v square upon r में अगर मैं m की जगह W by g पुट कर दूं, m की जगह क्या पुट कर दिया, W by g, और v square upon r वैसे ही रहने दिया। इस W को P से नीचे ले आई, क्या किया, इसको थोड़ा सा रीअरेंज किया और W को नीचे ले आई, तो क्या बन जाएगा, P by W is equals to V square by G R. क्या बन गया, P by W is equals to V square by G R. ठीक है, बन जाएगा। देखिए जरा, अब ये टर्म मैंने यहाँ पर इस तरीके से क्यों लिखी, क्योंकि हमें यहाँ पर कुछ चीजें रिलेट करनी है इस P by W से। आप मुझे बताओ P by W को क्या बोलते हैं, बोलो। P by W को किसी को पता है क्या नाम होता है P, P by W का, जिसने पढ़ा होगा बोलो। <clears throat> ये जो P by W होता है ये हमारा इम्पैक्ट फैक्टर होता है। अब कई बार एग्जाम में क्या निकालने के लिए आता है, कहते हैं इम्पैक्ट फैक्टर निकालो। कुछ नहीं है, मैंने देखा कि सेंट्रीफ्यूगल फोर्स जो थी वो हमारे व्हीकल्स के सीजी से आउटवर्ड डायरेक्शन में लग रही थी। उस सेंट्रीफ्यूगल फोर्स का मतलब था m v square upon r, हमने फॉर्मूला देख लिया। मास को हमने वेट की टर्म में लिखा तो P by W बन गया इम्पैक्ट फैक्टर। और इसी के साथ साथ, वेरी गुड, इसी के साथ साथ इसको बोलते हैं सेंट्रीफ्यूगल रेशो। इसी के साथ साथ और क्या कहते हैं इसे, इसे कहते हैं सेंट्रीफ्यूगल रेशो। इम्पैक्ट फैक्टर भी और सेंट्रीफ्यूगल रेशो भी इसके ही नाम होते हैं। ठीक है, अब क्यों पढ़े अभी समझ में आएंगे। अब होता क्या है कि जब मेरी गाड़ी हॉरिजॉन्टल कर्व पर है, जब मेरी गाड़ी हॉरिजॉन्टल कर्व पर है तो उसके अनस्टेबल होने के कैसे चांसेस हैं, ध्यान से देखिएगा, लास्ट टॉपिक है, उसके बाद हमें क्वेश्चंस करने हैं। ये मेरा एक हॉरिजॉन्टल कर्व था, ये कर्व का सेंटर है और यहां पर मेरी गाड़ी पहुंच गई ऐसे, ठीक है, यहाँ गाड़ी इस डायरेक्शन में चल रही है और गाड़ी पर सेंट्रीफ्यूगल फोर्स कहाँ लग रहा है मैम, बाहर की तरफ। अब आप एक चीज बताइएगा, क्या आपने रेसिंग कार्स देखी है कभी? रेसिंग कार सामने से नहीं, मतलब ऐसे कभी देखा है रेस होती हुई गाड़ियों की? जब आपने गाड़ियों की रेस होती हुई देखी होगी तो आपने देखा होगा कि जब गाड़ी एकदम से मोड़ के पास आती है, जैसे एक टर्न के पास आती है, तो वो घिसती हुई बाहर की तरफ जाती है, घिसती हुई बाहर की तरफ जाती है और कई बार वो पलट जाती है, मतलब ओवरटर्न हो जाती है। कुछ भी आपके दिमाग में कोई मूवी का सीन याद आ रहा हो तो आप उसको इमेजिन कर सकते हो।
तो एक तो वो बाहर की तरफ घिसते हुए जाती है और दूसरा वो ऐसे करके ओवरटर्न हो जाती है। वही दो केस हम यहाँ पर समझ रहे हैं। अब जो बाहर गा, गाड़ी जो है बाहर की तरफ घिसके जा रही है वो किस फोर्स की वजह से जा रही है? वो किस फोर्स, इंक्लिनेशन कल बढ़ेंगे, वो किसकी वजह से जा रही है? <laughs> दूरदर्शन में कहाँ देखा है? हाँ, तो वो जो बाहर की तरफ घिसकर जा रही है वो किस फोर्स की वजह से जा रही है? सेंट्रीफ्यूगल फोर्स की वजह से जा रही है, ठीक है। तो अब देखिए सेंट्रीफ्यूगल फोर्स जो है वो बाहर की तरफ लग रहा है, गाड़ी घिसती हुई बाहर की तरफ जाएगी। अब बाहर की तरफ घिसते हुए ना जाए, आप मुझे बताओ गाड़ी का बाहर की तरफ घिसना स्किड होगा या स्लिप होगा? व्हीकल के व्हील मतलब व्हीकल के व्हील तो सीधा चलते हैं, अगर हमारी गाड़ी घिसकर ऐसे जा रही है, उसके व्हील ऐसे, तो वो स्किड हो रहा है। तो स्किड किस डायरेक्शन में हो रहा है? जिस डायरेक्शन में गाड़ी जा रही है उसमें नहीं हो रहा, उसके 90 डिग्री पे हो रहा है। गाड़ी चल सीधी रही थी, स्किड यहाँ को हो रहा है, तो ट्रांसवर्स स्किड हो रहा है। क्या मैं बोल सकती हूँ ट्रांसवर्स मतलब उसके 90 डिग्री पर? तो इसका मतलब यहाँ जो गाड़ी स्किड हो रही है वो किस डायरेक्शन में हो रही है? ट्रांसवर्स हो रही है, क्योंकि 90 डिग्री पर हो रही है, ठीक है, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स की वजह से। पर सब जगह तो होती नहीं है स्किड, तो स्किड से बचाने के लिए एक फोर्स आएगी यहाँ पर। तो स्किड से बचाने के लिए फोर्स जो आई वो कौन सी है? वो फोर्स है हमारी पुरानी वाली फोर्स, फ्रिक्शनल फोर्स, ठीक है। कहाँ लगेगी? गाड़ी के व्हील और पेवमेंट के सरफेस के बीच में। अब मुझे बताओ ये कौन सा फ्रिक्शन होगा, लॉन्गिट्यूडनल या लेटरल? दोनों को हम कल ही पढ़ चुके हैं। लॉन्गिट्यूडनल या लेटरल कौन सा फ्रिक्शन होगा? तो ये लेटरल फ्रिक्शन होगा। तो ये फ्रिक्शनल फोर्स एफ जो आई ये लेटरल फ्रिक्शन है, और हम कल पढ़ चुके हैं F is small F into N के बराबर होता है, है ना। और गाड़ी पर नॉर्मल रिएक्शन मतलब वर्टिकल डायरेक्शन में क्या लग रहा होगा? नीचे की तरफ वेट है तो ऊपर की तरफ एन लग रहा होगा, और एन मेरा डब्ल्यू के बराबर होगा, कल पढ़ा था। तो मैम एफ किसके बराबर लिख सकते हो आप? ये सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, सॉरी एफ जो है वो स्मॉल एफ इंटू डब्ल्यू के बराबर। एक बात बताइएगा, अगर मेरा जो फ्रिक्शनल फोर्स यहां पर लग रहा था वो ज्यादा हो जाए सेंट्रीफ्यूगल फोर्स से, क्या अभी मेरी गाड़ी स्किड करेगी? क्या अभी मेरी गाड़ी स्किड करेगी? पी से मैंने डिनोट किया है सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, एफ से डिनोट किया है फ्रिक्शनल फोर्स। मेरा फ्रिक्शनल फोर्स ज्यादा है, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स कम है, अभी नहीं कर रही है गाड़ी स्किड, बाहर की तरफ स्किड नहीं करेगी। अगर ये दोनों बराबर हो जाएं क्या उस केस में स्किड हो रहा है? नहीं मैम, ये वाली फोर्स इस वाली फोर्स के बिल्कुल बराबर है, थोड़ी सी भी बढ़ गई तो गाड़ी स्किड हो जाएगी। तो इसका मतलब ma'am P less than equals to F होगा अगर हमें कंडीशन क्या चाहिए कि मेरी गाड़ी जो है वो स्किड नहीं करनी चाहिए। तो कुछ नहीं है, लिख दो P is less than equals to F की जगह लिख दो स्मॉल एफ इंटू डब्ल्यू।
एक काम करो, इस W को नीचे ले आओ। क्यों ले आओ भाई, अभी तो पढ़कर आए हैं P बाय W किसके बराबर होता है, अभी अभी पढ़कर आए हैं P by W impact factor होता है, सेंट्रीफ्यूगल रेशियो होता है, तो P by W less than equals to F होगा तो there is no transverse skidding, तो उस केस में हमें कोई भी ट्रांसवर्स स्किडिंग देखने को नहीं मिलेगी। तो आपका वन मार्क का क्वेश्चन बनता है कि impact factor should less than और इक्वल्स टू एफ ताकि स्किडिंग ना हो। समझ गए सब लोग? तो वो सिचुएशन तो समझ में आ गई जो रेसिंग कार्स में जब गाड़ी मोड़ पर होती है तो बाहर की तरफ स्किड करके जाती है, तो वो स्किड इस फोर्स की वजह से हो रही है, पर सेंट्रीफ्यूगल फोर्स उसे बचा रहा है, सॉरी फ्रिक्शनल फोर्स जो है उसे रेजिस्ट कर रहा है। दूसरी कंडीशन जो आपने देखी होगी वो आप बहुत अच्छे से विजुअलाइज कर पाओगे, उसके लिए मैं एक फोटो लेकर आई हूँ बढ़िया सी विजुअलाइज। अब देखो इसमें गाड़ी मोड़ पर तो नहीं मिली मुझे, पर मैं यहाँ से ही निकाल पाई एक अच्छा सा, मतलब मुझे लगा यहाँ से आप समझ जाएंगे ओवरटर्न करने वाली कहानी। F, small F is the coefficient of friction. Small F पूछ रहे हो, एफ क्या है देखो इस फॉर्मूला से उठाया है ना, एफ फ्रिक्शनल फोर्स है, ये फोर्स है, फोर्स किसके बराबर है, coefficient of friction into normal reaction. F क्या है, small F coefficient of friction है, तो वही एफ यहां पर आया है, वही एफ यहां पर आया है, ठीक है रविंदर क्लियर है आपको? तो मैं आपको समझा रही थी दूसरी कंडीशन, इसे जल्दी से समझिए और फिर सवाल करते हैं। देखो अब मुझे ये जो डायग्राम मिला इसमें आपको क्या करना है, ये गाड़ी यहाँ से सीधी चल रही थी, ये फर्स्ट, फर्स्ट कंडीशन है, ये इसको मोड़ मिला, मुड़ना है इसको, तो ये टर्न लिया इसने, सेकंड ये है, टर्न लिया, तीसरी में क्या हुआ आपको दिख रहा है इसके ए, ये वाली व्हील हवा में है और इस वाले पे ज्यादा प्रेशर आया होगा। फोर्थ में थोड़ा और ज्यादा दिख रहा है, अगला वाला मैंने आपको दिखाया नहीं, आप अपने आप समझ गए होंगे कि भाई इसके बाद क्या होने वाला है। तो इसमें मैं आपको समझाना क्या चाहती हूँ, क्या ये हॉरिजॉन्टल कर्व कुछ इस तरीके से होगा, बोलो जरा बताना, और कर्व का सेंटर यहाँ पर होगा। अगर मैं यहाँ पर बोलूं हॉरिजॉन्टल कर्व कहाँ होगा मैम, ये हॉरिजॉन्टल कर्व होगा और कर्व का सेंटर यहाँ होगा, ठीक है। ये कर्व के सेंटर वाला जो किनारा है, कर्व के सेंटर के पास वाला जो किनारा है, इसको बोलेंगे इनर एज, अंदर वाला किनारा, इनर एज, ठीक है। जो बाहर वाला होगा उसको क्या बोलेंगे, बाहर वाला किनारा है तो उसको क्या बोलेंगे, आउटर एज। क्लियर है। अब ये वाला जो अंदर वाला व्हील है, इस वाले व्हील को क्या बोलेंगे, इनर व्हील, क्योंकि इनर एज के पास है। और ये जो ये वाले जो दो व्हील होंगे इस तरफ वाले, उसको क्या बोलेंगे, आउटर व्हील। समझ गए।
इनर व्हील और आउटर व्हील। अब मुझे बताओ, जब मेरी गाड़ी इस हॉरिजॉन्टल कर्व पे है, ये इनर व्हील के अबाउट ओवरटर्न करी या आउटर व्हील के अबाउट ओवरटर्न करी, किस व्हील पे ज्यादा प्रेशर आ रहा है? तो अगर मैं देखूंगी मैम ये आउटर व्हील थे, ऐसे मुड़ रही थी ये, तो मेरी व्हीकल जो है यहाँ पर वो आउटर व्हील पर ज्यादा प्रेशर लगाकर इस व्हील के अबाउट ओवरटर्न कर रही है, तो प्रेशर आउटर व्हील पे ज्यादा देखने को मिलेगा। जिस व्हील के अबाउट वो ओवरटर्न कर रही है उस पे ही हम प्रेशर निकालें, उस पर ही हम फोर्सेस निकालेंगे अभी, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछा जाता है और अब आप नहीं भूलोगे कि किस व्हील पे प्रेशर ज्यादा होता है। देख लो आपको समझ आ रहा है किस पे प्रेशर ज्यादा होता है। तो अब देखो, तो ये मेरी गाड़ी के इनर व्हील और आउटर व्हील है। अब समझना, जो पीछे वाला डायग्राम है उसको याद रखिएगा, ठीक है। ये वाला व्हील जो है ये आउटर व्हील है, तो ये वाला व्हील जो है ये आउटर व्हील है, ये वाला इनर व्हील है, ये आउटर व्हील है। किस व्हील के अबाउट रो, रोटेट कर रही है? आउटर व्हील के अबाउट। देखो कौन सी फोर्स थी इस पे, नीचे की डायरेक्शन में वर्टिकल वेट एक्ट कर रहा है, बाहर की डायरेक्शन में सेंट्रीफ्यूगल फोर्स पी एक्ट कर रहा है। गाड़ी की जो विड्थ है वो क्या है, मान लीजिए B is the width of vehicle. गाड़ी की जो हाइट है उसको क्या मान लिया, स्मॉल एच मान लिया। तो बी आ गई विड्थ, स्मॉल एच आ गई हाइट, ठीक है। दो मोमेंट निकालेंगे, एक ओवरटर्न और एक रेजिस्ट करने वाला। गाड़ी जो ओवरटर्न कर रही है, इस डायग्राम को देखिएगा, ये हमारा ओवर टर्निंग हो रही है व्हीकल की, ओवर टर्निंग मोमेंट। ये मोमेंट कैसे आएगा, जब मैम फोर्स जो है वेट आपका इस डायरेक्शन में लग रहा है और डिस्टेंस, मतलब कोई ऐसा कौन सा फोर्स होगा जो हमें इसको ओवरटर्न करवा रहा होगा, ठीक है। अब मुझे वो मोमेंट की कैलकुलेशन करनी है, शायद आपको अगर निकालनी आती हो तो मैम इस डायरेक्शन में मोमेंट कौन सा आ रहा है। अब मोमेंट कहाँ पर निकालेंगे, आउटर व्हील के अबाउट निकालेंगे, क्योंकि उस व्हील के अबाउट मेरा व्हीकल ओवरटर्न कर रहा था। देखना मोमेंट का मतलब क्या है, force multiply by perpendicular distance. अब इस डायरेक्शन के लिए देखो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स ये आई, परपेंडिकुलर डिस्टेंस आ गया यहां से एच बाई टू। ये जो फोर्स और परपेंडिकुलर डिस्टेंस है, क्या ये डायरेक्शन रहेगी इस मोमेंट की, और इसी डायरेक्शन में गाड़ी ओवरटर्न कर रही है। क्या मैं लिख सकती हूँ यहाँ पर, क्या मैं लिख सकती हूँ यहाँ पर कि मेरा जो ओवरटर्निंग मोमेंट होगा वो किसके बराबर होगा ma'am, centrifugal force P multiply by H by two, P multiply by H by two.
ओवरटर्न होने से बचाएगा कौन? जिसकी डायरेक्शन इसकी ऑपोजिट होगी ऐसे को। और वो कौन सा फोर्स है? कुछ नहीं, एक वेट और इस इस पॉइंट पे मोमेंट निकाल रहे हैं तो ma'am width is B by two. तो यहाँ पर दूसरा जो रेजिस्टिंग मोमेंट आएगा, जो रेजिस्ट कर रहा है व्हीकल को ओवरटर्न करने में, that is W into B by two. Overturn की जो डायरेक्शन है रेजिस्टिंग की उससे ऑपोजिट होगी। तो अगर मैं चाहती हूं कि मेरी गाड़ी ओवरटर्न ना करे, अगर मैं चाहती हूं कि गाड़ी ओवरटर्न ना करे, ऑब्वियस सी बात है रेजिस्टिंग वाली वैल्यू, रेजिस्टिंग वाली वैल्यू ज्यादा हुई अगर ओवरटर्निंग वाली वैल्यू से, तो मेरी गाड़ी ओवरटर्न नहीं करेगी। बताइए, तो ये ओवरटर्न नहीं करेगी, है ना। अगर ओवरटर्न नहीं करेगी तो इसको अब थोड़ा सा मैम रीअरेंज करके लिख लीजिए। तो P बाई डब्ल्यू को एक तरफ लिख लेते हैं, मैंने कुछ गलत लिखा है क्या? B बाय, अच्छा इसको बुक्स में ना H नहीं, यहाँ से यहाँ तक को H लिया जाता है, तो मैं वैसे लिख लेती हूँ। ये वाली हाइट को H लिया जाता है, जैसे बुक्स में होता है तो वैसे ही मेंशन कर देती हूँ कि CG की जो हाइट है फ्रॉम द रोड सरफेस वो H है, नहीं तो फॉर्मूला आप देखोगे वो थोड़ा अलग बन जाएगा हमारा। तो CG की हाइट को H मान लिया मैंने रोड सरफेस से, तो P मल्टीप्लाई H लिख लिया। तो यहां से मैं क्या बोल सकती हूँ कि P बाई W, ये B इधर है, 2 इधर है, H नीचे आ गया, greater than equals to P यहाँ W नीचे आ गया। इस फॉर्म में क्यों लिखा? क्योंकि अभी तो सेंट्रीफ्यूगल रेशियो और इम्पैक्ट फैक्टर के बारे में पढ़ा था, तो यहां से ये कंडीशन मेरे पास निकल कर आई कि अगर मेरा impact factor less than equals to B by two H के बराबर होता है तो मेरी गाड़ी ओवरटर्न नहीं करेगी। ये कंडीशन क्या कौन सी है? ये कंडीशन हमारी सेफ कंडीशन है। तो क्या हुआ, मेरी गाड़ी किस व्हील के अबाउट ओवरटर्न करी? आउटर के अबाउट। प्रेशर किस में ज्यादा आया? आउटर व्हील पे प्रेशर ज्यादा आया। अगर मुझे गाड़ी, अ, मतलब रोड सरफेस में थोड़ा सा, अ, डिप्रेशन दिखाई देगा कि रोड पर, तो कहां पर दिखेगा? आउटर वाली साइड पे दिखेगा, ठीक है। तो अगर मैं चाहती हूं कि गाड़ी ओवरटर्न ना करे तो उसका रेजिस्टिंग मोमेंट ज्यादा होना चाहिए। तो रेजिस्टिंग मोमेंट क्या होगा मेरे पास यहाँ पर? उसका वेट W और उसका B बाई टू, और H को मैंने क्या कंसीडर किया? रोड सरफेस से जहां सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लग रही है व्हीकल के CG की हाइट, उसको हमने H माना। समझ में आया? बताइए, समझ में आया? कैपिटल H मैंने हाइट ऑफ व्हीकल ना मानकर मैंने CG से लेकर रोड जहां पर आपका गाड़ी चल रही है उस पेमेंट के सरफेस से हाइट कंसीडर करी। बोलिए, अभी फ्रिक्शन की बात नहीं करी जब हम ओवरटर्निंग की बात कर रहे हैं। जिन जिन को क्लियर है कमेंट सेक्शन में लिखिए, जिनको क्लियर है। अंकित आप एक बार फिर से लेक्चर देखेंगे तो समझ आ जाएगा, इतना हार्ड नहीं है, ठीक है। आप फिर से लेक्चर देखना तो क्लियर हो जाएगा। बाकी सबको क्लियर है?
अभी इससे रिलेटेड और बातें करनी है कि पहले स्किड करेगा, कि पहले ओवरटर्न करेगा, वो कंडीशन क्या है। हो सकता है पहले गाड़ी स्किड करे और उसके बाद घूम जाए, वो कंडीशन क्या है, वो हम कल बात करेंगे। और कल की क्लास बहुत इंटरेस्टिंग रहने वाली है क्योंकि ये चीज तो हमने पढ़ ली, अब इसके आगे हमें सुपर एलिवेशन की जरूरत क्यों पड़ी? अगर फ्रिक्शन बचा ही रहा है, गाड़ी का वेट बचा ही रहा है ओवरटर्न होने से, तो हम सुपर एलिवेशन क्यों पढ़ते हैं, और वो हम कल की क्लास में सीखेंगे। तो कल की क्लास में सुपर एलिवेशन का पूरा पूरा कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो जाएगा। सुपर एलिवेशन के साथ साथ एक्स्ट्रा वाइडनिंग क्या होती है, ट्रांजिशन कर्व कैसे डिजाइन किए जाते हैं, तो जो हॉरिजॉन्टल अलाइनमेंट के टॉपिक्स हैं वो हम कल की क्लास में कवर करेंगे, ठीक है। हाँ बिल्कुल, प्रेशर भी आउटर पर ज्यादा होगा और ओवरटर्न भी आउटर व्हील के अबाउट होगा, ठीक है। P मल्टीप्लाई बाय H करना है क्योंकि मैंने इसको चेंज कर दिया। H is the height above the, मतलब CG से लेकर जहां पर आपकी गाड़ी चल रही है पेमेंट के सरफेस तक की हाइट को मान लिया। H बाई टू इसलिए नहीं लिया क्योंकि बुक्स में भी नहीं लेते। ओके चलो हो गया ये। अब हम कल करेंगे इसके आगे की कहानी। अभी आपकी बारी है क्वेश्चन सॉल्व करने की। तो अब हमारा जितने भी साइड डिस्टेंस हमने अभी पढ़े, जल्दी से एक रफ नोटबुक निकालिए या कागज निकालिए, एक कैलकुलेटर अपने पास निकालिए और फिर हम क्वेश्चन सॉल्व करते हैं जो आज की क्लास में सीखा। आज के आज हम देखेंगे वहां से किस तरीके के सवाल आते हैं, ठीक है। ओके चलिए, तैयार हो सारे क्वेश्चंस करने के लिए? सबके पास है आपने अपनी नोटबुक और उसमें एक एक करके सॉल्यूशन करेंगे और आपके सारे कॉन्सेप्ट्स जो हमने आज की क्लास में सीखे हैं वो सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे। आंसर करोगे चैट सेक्शन में, एक दूसरे का आंसर देख के अपना आंसर चेंज नहीं करना है, जो आंसर आ रहा है वो लिख देना है। ओके चलो तो शुरू करते हैं। आज मैं थोड़े से न्यूमेरिकल इसलिए लेकर आई हूँ क्योंकि हमारा टॉपिक न्यूमेरिकल था और आपको फॉर्मूला याद रखने का सबसे बेस्ट तरीका होता है उसके क्वेश्चंस लगाना। अगर मैं फॉर्मूला को रटूंगी तो मुझे इतना अच्छा याद नहीं रहेगा जितना याद रहेगा अगर मैं क्वेश्चन ज्यादा प्रैक्टिस करूँ उसके, ठीक है। चलो तो स्टार्ट करते हैं आज का क्विज वाला सेशन जिसका आप वेट कर रहे होते हैं स्टार्टिंग से। तो सबसे पहले देखिए, आपको ब्रेकिंग डिस्टेंस निकालना है व्हीकल का on a level road stretch for a design speed 72 kilometre per hour, coefficient of friction 0.3 दिया हुआ है और रिएक्शन टाइम 2.5 सेकेंड्स दिया हुआ है। सारी चीजें दी हैं, स्पीड आपको दे रखी है, तो आपको ब्रेकिंग डिस्टेंस निकालना है, किसके बराबर आएगा, v square by two fifty four F लगा दीजिए, कुछ भी नहीं करना है। तो क्योंकि स्पीड किलोमीटर पर आवर में है तो 72 स्क्वायर डिवाइडेड बाय 254, कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन 0.3 लेना था, तो सीधा सीधा आंसर मेरे पास ये 68.03 मीटर के आसपास आ रहा होगा। तो अगर फॉर्मूला याद है तो मैं इस क्वेश्चन को आसानी से कर सकती थी। करेक्ट आंसर क्या बन जाएगा? ऑप्शन सी बन जाएगा। ठीक है, तो इसको कर देते हैं हम mark, answer is option C. आगे चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्या बोला है? The intermediate sight distance ISD निकालना है अगर हेडलाइट साइट डिस्टेंस 70 मीटर दिया है। हेडलाइट साइट डिस्टेंस 70 मीटर दिया है, इंटरमीडिएट साइट डिस्टेंस निकालो। ये तो निकाल सकते हैं सब लोग, आसान सा क्वेश्चन है। Headlight sight distance is 70 metre, HSD 70 metre है, what is the intermediate sight distance बताइए। बिल्कुल, तो हमें पता है कि हेडलाइट साइट डिस्टेंस किसके बराबर होता है? स्टॉपिंग साइट डिस्टेंस के बराबर होता है। और मैम स्टॉपिंग साइट डिस्टेंस ही हमारा 70 होगा और आईएसडी मेरा 2 टाइम्स ऑफ दिस, तो ये आ जाएगा 140 मीटर। करेक्ट आंसर क्या बन जाएगा हमारे पास? ऑप्शन सी बन जाएगा। ठीक है, चलो ठीक है। अरे ये सभी का आंसर सही है, चलो शुक्र है कोई सवाल तो है ऐसा। आगे चलते हैं, हमने पीव थ्योरी के बारे में डिस्कस किया था आज, तो मैंने आपको बोला था कि पीव थ्योरी में आपको इसका फुल फॉर्म पता होना चाहिए, आई क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, ई क्या रिप्रेजेंट कर रहा है। तो इस क्वेश्चन में पूछा है I and E, I and E respectively क्या क्या रिप्रेजेंट कर रहे हैं, आई और ई क्या रिप्रेजेंट कर रहे हैं, कमेंट सेक्शन में बताएँगे सब लोग। तो correct answer is very good, intellection and emotion. हमें पता है पी मतलब perception, I intellection, emotion, V represent करता है हमारे पास वोल्यूशन। तो सही आंसर बन जाएगा इस क्वेश्चन का, आंसर इज ऑप्शन डी। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट सवाल देखिए, थोड़ा सा टाइम लगेगा और इसलिए मैं आपको इसके लिए थोड़ा टाइम ज्यादा दे रही हूँ, अच्छे से सॉल्व कीजिएगा और फिर देखिए क्या आंसर आ रहा है। आपको क्या बोला है, डिजाइन स्पीड दे रखी है, एक्सेलरेशन भी दिया हुआ है, स्पीड ऑफ ओवरटेकन व्हीकल, जो ओवरटेक कर रहा है मतलब स्लो मूविंग व्हीकल, उसकी स्पीड दे रखी है, रिएक्शन टाइम दिया हुआ है। इतना जल्दी इसका आंसर कैसे बता रहे हो बिना सॉल्व किए। Safe overtaking sight distance on two way traffic will be, तो पहली बात है ऑप्शन सी तो हो ही नहीं सकता, जब ओएसडी निकालोगे इतनी छोटी वैल्यू आएगी नहीं। ठीक है, तो ओवरटेकिंग साइट डिस्टेंस निकालना है। देखिए इसको करने का ना एक जल्दी करने का एक तरीका है, जैसे एग्जाम में सवाल आया तो मैंने क्या किया, मुझे पता है कि डी वन डिस्टेंस तो छोटा ही आएगा, मैं क्या करती हूँ, मैं डी थ्री डिस्टेंस निकाल लेती हूँ। डी थ्री डिस्टेंस किसके बराबर होगा, 0.278 multiply design speed is 96 kilometre per hour और रिएक्शन टाइम 2 सेकेंड्स। देखो जरा ये कितना आ रहा है, डी थ्री डिस्टेंस कि, किसके बराबर आ रहा है। मैं बस बता रही हूँ, अगर एग्जाम में आता है तो आप थोड़ा सा वहाँ से एक हिंट ले सकते हो ऑप्शंस को देख के।
Point two seven eight, sorry यहाँ पर रिएक्शन टाइम नहीं आएगा, तो कैपिटल टी तो मुझे निकालना पड़ेगा। तो कैपिटल टी निकालने के लिए, हाँ तब तो डी टू भी निकालना पड़ेगा, फोर एस अपॉन ए पे जाना पड़ेगा। तो एक काम करते हैं, हम डी टू डिस्टेंस पूरा ही निकाल लेते हैं। तो डी वन तो मेरा आ जाएगा zero point two seven eight multiply eighty multiply by two, ये बता देना कितना आ रहा है। डी टू किसके बराबर आएगा, बी प्लस टू एस के बराबर आएगा। एस मेरा point two V B plus six के बराबर होगा। अगर मैं इसको चेक करूं तो पॉइंट टू मल्टीप्लाई अस्सी प्लस सिक्स, ये वैल्यू आ रही है मेरे पास बाईस मीटर। एस की वैल्यू निकाल ली। D two is equals to time निकालना है, T is under root of four S upon A. आप यहाँ पर देखेंगे एक्सेलरेशन की यूनिट क्या दे रखी है, two point five kilometre per hour per second. तो आप इसको क्या कर सकते हो, किलोमीटर पर आवर से मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट करने के लिए क्या करना पड़ेगा, zero point two seven eight से मल्टीप्लाई कर लिया। अब ये यूनिट किसमें बन गई, मीटर पर सेकेंड में, डिनोमिनेटर में एक और सेकेंड दिया, दिया हुआ है। तो अब मैम ये वाली वैल्यू जो है हमारे पास same unit kilometre per hour per second से मीटर पर सेकेंड बन गई, और सॉरी ये बन गया हमारी unit metre per second square. ठीक है, ये कन्वर्ट कर सकते हो। तो आप यहाँ पर क्या लिख सकते, two point five multiply zero point two seven eight, ये वैल्यू आ जाएगी zero point six nine five. तो अब एक्सेलरेशन बन गया मेरे पास zero point six nine five metre per second square. तो T under root of four into twenty two upon ये वैल्यू कितनी थी, zero point six nine five. आपके पास ये टाइम कितना आया, टाइम बताना, आप लोग आंसर बता रहे हैं, टाइम बताइए कितना आ रहा है। तो ये ओवरटेकिंग टाइम आपने कैलकुलेट किया होगा four multiply twenty two zero point six nine five, यार eleven point two five seconds, eleven point two five seconds. अच्छा, ये हमने टी निकाल लिया। अब डी टू लिख सकते हैं, तो D two is zero point two seven eight, slow moving vehicle की स्पीड थी अस्सी, मल्टीप्लाई बाय कैपिटल टी कितना आ जाएगा हमारे पास eleven point two five plus two into twenty two. यहाँ से आपके पास डी टू डिस्टेंस निकल कर आ जाएगा। डी टू डिस्टेंस क्या आएगा वो आप देख सकते हैं। फिर डी थ्री डिस्टेंस निकालना है तो zero point two seven eight multiply ninety six multiply time eleven point two five. तो तीनों डिस्टेंस यहाँ से निकालिए और इसको ऐड कर दीजिए, क्योंकि टू वे ट्रैफिक था तो डी थ्री डिस्टेंस भी निकालना पड़ेगा। तो यहाँ से हमारे पास फाइनल आंसर निकल कर आएगा, वो सिक्स फोर्टी मीटर के आसपास आएगा। अब आप इतना काम कर सकते हैं, D one, D two, D three की वैल्यू निकाल सकते हैं, और क्लास के बाद अगर कोई समझ में नहीं आए तो बता देना कमेंट सेक्शन में। तो डी कहाँ से आ रहा है नवनीत, <clears throat> इन तीनों को ऐड करिए और आपके पास जो आंसर आएगा वो आपके पास सिक्स फोर्टी मीटर्स आएगा, इतना ही आएगा। ठीक है, तो करेक्ट आंसर बनेगा ऑप्शन ए। आप प्रैक्टिस कर लेना, जिसको नहीं समझ में आएगा आप पूछ लेना। तो अगर डी ही 300 आ रहा है तो ऑब्वियस सी बात है आंसर इससे ज्यादा ही होगा। कैप्टन ऑफ फिजिक्स भी डी बता रहे हैं, आंसर डी कैसे आ रहा है? <laughs> इतना तो सॉल्व कर लेना चाहिए। ऑप्शन ए आ रहा है, मैं फिर भी सॉल्व कर लेती हूँ। Point two seven eight into ninety six, eleven point two five, ये वैल्यू आ रही है थ्री हंड्रेड पॉइंट टू फोर, ठीक है। इससे ऊपर जीरो पॉइंट टू सेवन एट, अस्सी, इलेवन पॉइंट टू फाइव, <clears throat> ये वाली वैल्यू आ रही है two ninety four, two ninety four point two. और जो डी वन डिस्टेंस है वो मेरे पास निकल कर आ रहा है फोर्टी फोर पॉइंट फोर एट। तो 300, 200 और 44, इसको जब ऐड करोगे तो 600 के पास ही आएगा। तो करेक्ट आंसर इज 640 मीटर। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल देखिए, और थ्योरेटिकल क्वेश्चन है, कमेंट सेक्शन में आंसर कीजिएगा, ठीक है। Which of the following uh, is taken into account while determining the overtaking sight distance? Overtaking sight distance, अरे आप कमेंट में आंसर करो, पोल में अपने आप यहाँ पर आपका नाम आ जाएगा अगर आप सही आंसर करते हो तो। आंसर इज ठीक है। तो इसने बोला है कि जब आप ओवरटेकिंग साइट डिस्टेंस निकालोगे और फोर लेन रोड है तो उसमें आप क्या कंसीडर करोगे, distance cover during reaction time plus distance cover during overtaking plus distance cover by over, uh, opposite traffic. तो आपको जब ओवरटेकिंग साइट डिस्टेंस निकालना है तो आप तीनों डिस्टेंस को कंसीडर करोगे। Correct answer is option D, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये तो आप जल्दी से बता देंगे। The minimum stopping sight distance on a single lane road having two way traffic is equals to. Single lane road है, टू वे ट्रैफिक है, तो minimum sight distance, stopping sight distance किसके बराबर होगा? मिनिमम स्टॉपिंग साइट डिस्टेंस किसके बराबर होगा? ठीक है, तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या बन जाएगा, twice the stopping sight distance. तो minimum sight distance is two times of SSD के बराबर होगा और correct answer is option C. ठीक है, इसमें क्यों गलती हो रही है, तो ये करेक्ट आंसर ऑप्शन सी बनेगा। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पर। अच्छा, कल आपको मैंने एक चीज बताई थी कि हाइट ऑफ क्राउन कैसे निकालना है, याद है आप लोगों को? क्राउन की हाइट कैसे निकालनी है बताई थी।
तो अगर याद है तो उसके बेसिस पे सवाल है और इससे पता भी चल जाएगा कितने लोग साथ साथ रिवाइज कर रहे हो। इस क्वेश्चन को देखिए और फिर इसका आंसर निकालिए। कल क्राउन की हाइट निकालना सिखाया था कि प्लेन अगर हम वहां पर स्ट्रेट कैम्बर देते हैं, पैराबोलिक कैम्बर देते हैं, very good, formula is W by two N. तो इस क्वेश्चन में आपको देखिए सब दे रखा है। Eight metre wide concrete pavement state highway is to be constructed in heavy rainfall. What should be the height of crown with respect to the edge? अगर आपको यहाँ पर बोला है कंक्रीट पेमेंट है और इसने वन इन फिफ्टी भी दे दिया है, आपको सेकंड लाइन पढ़नी है, सिर्फ पहली लाइन पढ़ने पर सोचने नहीं लग जाना कि मैं टेबल से वैल्यू निकालूं। उसने वन इन फिफ्टी भी दिया हुआ है, तो इसको यूज करिए और फिर आंसर बताइए। तो अभी अभी आपने बताया कि मैम फॉर्मूला जो होता है हाइट ऑफ क्राउन निकालने का एच, वो डब्ल्यू बाई टू एन के बराबर होता है। विड्थ ऑफ रोड मेरे को आठ मीटर दे रखी है, डिवाइडेड बाय टू, एन की वैल्यू भी दी है, तो मल्टीप्लाई फिफ्टी, वन अपॉन टू एन। मैं देख रही थी कुछ लोग आंसर ऑप्शन ए बता रहे थे बिना कुछ सोचे समझे ही, है ना। तो सही आंसर क्या आएगा, जीरो पॉइंट जीरो एट मीटर। इसको सॉल्व कर लेंगे तो यहाँ से हम क्राउन की हाइट निकाल सकते हैं। करेक्ट आंसर क्या बन जाएगा इस क्वेश्चन का, ऑप्शन डी बन जाएगा। ठीक है, अच्छा कोई कंफ्यूजन है किसी को तो बता सकते हो, क्योंकि इसमें वन इन फिफ्टी भी दिया हुआ है और रोड की विड्थ भी दे रखी है। सीधा ये फॉर्मूला याद था तो आसानी से आंसर हो जाता, कोई डाउट तो नहीं है इसमें। चलो अगले क्वेश्चन पर। अब कुछ SSC JE के सवाल देखते हैं जो बिल्कुल आसान थे इस टॉपिक से। देखिए, the stopping sight distance SSC JE 2017, the SSD will depend upon. कोई मुझसे ये डाउट पूछ रहा था, मैंने कहा था आपसे पूछूंगी मैं, तो अब आप बताएंगे स्टॉपिंग साइट डिस्टेंस किन किन फैक्टर्स पे डिपेंड करता है, है ना। अब सोच समझ के सारे ऑप्शंस पढ़ेंगे। और अभी हमने देखा भी था जब हम फॉर्मूला डेराइव कर रहे थे एसएसडी का कि क्या सच में ये फैक्टर्स हैं जिस पे डिपेंड कर रहे हैं। तो stopping sight distance depend upon, very good, इसका आंसर क्या बन जाएगा, ऑल ऑफ अबव। वैसे भी आप ऑल ऑफ अबव देख के यही आंसर करते हो। देखिए टोटल रिएक्शन टाइम क्यों, अगर मैं स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस का फॉर्मूला देखूं तो V T plus V square by two G F बन जाएगा, और ये टी क्या है, टी हमारा रिएक्शन टाइम है। रिएक्शन टाइम बढ़ेगा तो एसएसडी बिल्कुल बढ़ेगा। अगर स्पीड ऑफ व्हीकल कम या ज्यादा होती है एसएसडी पे डिपेंड करता है। ब्रेकिंग एफिशिएंसी मैम हमारे पास यहाँ आएगी, अगर हमें ब्रेकिंग एफिशिएंसी दी हो तो कितना फ्रिक्शन ऑफर हो रहा है वो निकालना पड़ेगा।
तो इसीलिए ये भी आएगा। तो तीनों आंसर्स करेक्ट हैं, तो हम यहाँ पर क्या बोल सकते हैं, all of the given options are correct, और सभी ने इस क्वेश्चन का आंसर सही दिया है। चलिए अच्छा आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। SSC JE का ही क्वेश्चन है और टाइम 45 सेकेंड्स है आपके पास इसको सॉल्व करने के लिए। सेफ स्टॉपिंग साइट डिस्टेंस निकालना है, SSC JE 2018 का सवाल है। For descending gradient of 3% design speed is 280 kilometre per hour, coefficient of friction दिया हुआ है और टोटल रिएक्शन टाइम 2 सेकेंड्स दिया हुआ है। सारी चीजें दे रखी हैं और आपको सिर्फ फॉर्मूले में वैल्यू डालनी है, ठीक है। टाइम थोड़ा कैलकुलेशन में लग सकता है, लेकिन फॉर्मूला याद होगा तो आप कर लेंगे इसको। क्वेश्चन को करने के लिए वो तो याद होना चाहिए ना। तो हम यहाँ पर क्या लिख सकते हैं कि हमारा जो स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस है that is equals to 0.278 V T plus V square by 254 F. Descending मतलब नेगेटिव होगा, माइनस 0.03। तो यहाँ पर बाकी सारी वैल्यूज पुट कर देती हूँ। 0.278, स्पीड ऑफ व्हीकल 80 kilometre per hour, reaction time इसने 2 लेने के लिए बोला है तो वही लेंगे। स्पीड हमारी 80 किलोमीटर पर आवर है, डिवाइडेड बाय 254, कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन हमें 0.35 दिया है, माइनस 0.03 हमारे पास वैल्यू आ गई। अच्छा देखना है आपने ध्यान से, कहीं single lane two way traffic तो नहीं बोला है। तो कुछ लोग आंसर बी और डी में कंफ्यूज हैं, क्या आंसर आ रहा है, एक, एक वैल्यू बताओ। 0.278 बी आ रहा है या फिर डी आ रहा है, मल्टीप्लाई 2, मैं चेक कर लेती हूँ रुको। <clears throat> 254 कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन 0.35 माइनस 0.03, ये वैल्यू निकल कर आ रही है मेरे पास 123, आंसर ऑप्शन बी आ रहा है। <coughs> आंसर इज ऑप्शन बी 123.26 मीटर, ठीक है। आंसर ऑप्शन बी जिसने बताया उनका सही है। और डी क्यों बताया आपने, 1092 कैसे आ गया आपके पास, बिना सॉल्व किए ही बता दिया ना, तो ऐसा ही होता है फिर। आंसर के पास तक भी नहीं पहुँच पाए, जब तुक्का मार रहे हो तो, तो अच्छे से मारो थोड़ा सा, 1092 बता रहे हो। SSC JE 2018 का अगला सवाल देखिएगा और इसको सॉल्व करके बताइएगा आंसर क्या है, ठीक है। क्वेश्चन देखिए क्या है, सेफ स्टॉपिंग साइट डिस्टेंस ही निकालना है, डिजाइन स्पीड 60 किलोमीटर पर आवर दी हुई है, टू वे ट्रैफिक है, सिंगल लेन रोड है और यहाँ पर रिएक्शन टाइम 2.5 सेकेंड्स है। ये क्वेश्चन गेट में भी आया था, ये क्वेश्चन ईएससी प्री में भी आया और ये SSC JE में सेम आ गया, सेम क्वेश्चन गेट में आया। <clears throat> तो सेम फॉर्मूला है, अगर इतनी बार आपने ज़्यादा बार SSC JE PYQs लगा लिए होंगे तो आपकी गलती भी नहीं, आपको याद भी हो गए होंगे। तो स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस मैं सिर्फ यहाँ वैल्यू लिख रही हूँ, इसको फिर सॉल्व कर लेना आप लोग, ठीक है। 0.278 मल्टीप्लाई बाय 60, रिएक्शन टाइम 2.5 ले लेंगे, plus V square divided by 254 और यहाँ पर एफ लिख लेते हैं। तो ये मेरा एसएसडी यहाँ से 82.21 मीटर के आसपास निकल कर आता है। और अगर मुझे स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस निकालना है for a single lane road two way traffic, तो एसएसडी किसके बराबर हो जाएगा? एसएसडी मेरा 2 times of stopping sight distance के बराबर हो जाएगा। तो 2 मल्टीप्लाई 82.21 164.42 के बराबर आएगा। तो सही आंसर बन जाएगा इसका ऑप्शन सी, ठीक है। बहुत से लोगों ने सही बताया। जो लोग अभी सॉल्व नहीं कर पा रहे हैं, क्लास के बाद इन क्वेश्चन को सॉल्व करना जो न्यूमेरिकल्स हैं। कोई भी डाउट रहता है तो पूछ लेना मुझसे, ठीक है। Intermediate sight distance SSC JE 2018, intermediate sight distance किसके बराबर होगा? सारे ऑप्शंस में से कौन सा ऑप्शन करेक्ट है? Intermediate sight distance is equals to, very good, twice the stopping sight distance SSC JE में आया हुआ है, तो इसका सही आंसर जो है वो ऑप्शन सी बन जाएगा। फिर आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पर, ठीक है। Option is, answer is option C, ठीक है। चलो SSC JE 2019, रुक जाइए, अब अगले का आंसर कीजिएगा। SSC JE 2019, 30 seconds more than enough होंगे, उससे पहले ही आंसर बता देना है। The stopping sight distance the eye level should be, तो आई लेवल किसका पूछा होगा? ऑब्जर्वर की आई का लेवल पूछा होगा। कितना होना चाहिए ऑब्जर्वर की आई का level above the road surface, अगर मुझे एसएसडी निकालना है तो क्या आंसर होगा? वेरी गुड। तो हमें पता है ये हम आई लेवल 1.2 मीटर कंसीडर करते हैं, आंसर होगा ऑप्शन ए। और हाइट अगर हमसे ऑब्स्ट्रक्शन की पूछी जाती एसएसडी निकालते टाइम तो वो मेरी 0.15 मीटर के बराबर होगी, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। चलिए आगे बताएँगे, SSD is defined as, stopping sight distance को कैसे डिफाइन करोगे? ये कुछ ऑप्शंस यहाँ पर लिखे हुए हैं कि nautical distance for which the ship can continue signalling, पता नहीं क्या क्या लिखा है, शायद आपको आंसर सामने दिखाई देगा अगर आप ध्यान से देखेंगे। स्टॉपिंग साइट डिस्टेंस किसके बराबर होगा? हाँ, तो ये हमारा SSC JE 2020 में पूछा गया था। SSD is equals to length of roadway, जो हमें कितना डिस्टेंस क्लियरली दिखाई दे रहा है along the length of the road, तो सही आंसर बन जाएगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी।
ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल पर, और ये है हमारा थोड़ा सा न्यूमेरिकल, तो इसको सॉल्व कीजिए। देखिए क्या बोला है, दो गाड़ियाँ हैं, two cars are moving in opposite direction with speed 25 metre per second and 20 metre per second. दो गाड़ियाँ हैं ऑपोजिट डायरेक्शन में चल रही हैं, एक यहाँ से आ रही है और एक ऑपोजिट साइड से आ रही है। एक की स्पीड आपको 25 मीटर पर सेकेंड दे रखी है और दूसरी गाड़ी की स्पीड 20 मीटर पर सेकेंड दे रखी है, 20 मीटर पर सेकेंड दे रखी है। ठीक है, if the total reaction time is 2.5 second, reaction time है मेरे पास 2.5 second, coefficient of friction 0.35, what will be the minimum sight distance to avoid the collision? एक साइड डिस्टेंस मैम इस वाली के लिए हो जाएगा, एक साइड डिस्टेंस इस वाली के लिए हो जाएगा, तो दोनों को टोटल कितना डिस्टेंस चाहिए होगा कि वो सेफली स्टॉप हो सके और कोलिजन ना हो। तो मैम उसमें हम दोनों के साइड डिस्टेंस को ऐड कर देंगे, S S D one plus S S D two, तो किसके बराबर आ गया, तो हम लिख सकते हैं 0.278 मल्टीप्लाई बाय स्पीड ऑफ, अच्छा 0.278 की तो जरूरत ही नहीं है, तो स्पीड ही मीटर पर सेकंड में दी है, तो 25 मल्टीप्लाई रिएक्शन टाइम 2.5 सेकेंड्स लेना है, plus <clears throat> v square divided by two into g की वैल्यू इसने 10 लेने को बोली है तो 10 कंसीडर करेंगे, और कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन 0.35। एक वैल्यू ये आ गई, S S D one, S S D two किसके बराबर आ जाएगा 20 मीटर पर सेकेंड के लिए, तो मैम 20 मल्टीप्लाई बाय 2.5 plus 20 square divided by 2 multiply by g multiply by F is 0.35। तो ये मेरे पास एस एस डी टू आ जाएगा। इन दोनों का सम कर दीजिए, आंसर क्या आ रहा है, ऑप्शन बी आ रहा है या ऑप्शन डी आ रहा है? दो अलग आंसर्स मिल रहे हैं फिर से मुझे। मैं सोचती हूँ जितने में मैं लिखूँगी आप मुझे सॉल्व करके एक सही आंसर बता देंगे। तो ये वैल्यू मैं चेक कर लेती हूँ कितनी आ रही है। S S D one plus S S D two करना है ना, तो ये हमारे पास निकल कर आ रहा है 258। <coughs> आंसर इज ऑप्शन डी, 258 आ रहा है, 258.93। इसमें टाइम बहुत ज़्यादा लग जाना था, तो ये आंसर ऑप्शन डी बन रहा है। तो अगर अभी आप SSC JE का एग्जाम दे रहे हो ना, तो थोड़ा सा इस बात का ध्यान रखना, जैसे आप इस क्वेश्चन को देख लेते हो, आपको पता है कि मुझे फॉर्मूला आता है, लेकिन इस क्वेश्चन को देख के ये भी पता चल गया होगा कि शायद कैलकुलेशन में टाइम लग सकता है थोड़ा, तो आप इसको बाद के लिए रख सकते हो और इससे पहले जो आपके डायरेक्ट कॉन्सेप्चुअल बेस्ड क्वेश्चन है उनको कर सकते हो। न्यूमेरिकल में टाइम थोड़ा ज़्यादा लगेगा और एग्जाम देते टाइम टाइम को बचाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, है ना। तो अगर इतना बड़ा कोई न्यूमेरिकल दिखे, ओएसडी का कोई लग जाए कि न्यूमेरिकल बहुत बड़ा है, तो उसको स्किप कर देना और अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाना, ताकि ऐसा हो कि कोई आसान क्वेश्चन ना छूट जाए आपसे इस न्यूमेरिकल को करने की वजह से, है ना। और जो थोड़ी बहुत ट्रिक्स होती हैं वो सीखते रहा करो, रूट निकालना, अंडर रूट निकालना, मल्टीप्लाई फास्ट कैसे कर सकते हैं, डिवाइड कैसे कर सकते हैं, क्योंकि अगर न्यूमेरिकल आते भी हैं तो हम सारे छोड़ देंगे ये सोच के भी हम वहां पर एग्जाम में नहीं जा सकते कि कोई भी आएगा तो हम सारे स्किप करते हुए जाएंगे। तो थोड़ा बहुत अपना ना वो कैलकुलेशन वाली स्पीड पर काम करो। जो लोग पहले से भी तैयारी कर रहे हैं और अभी आप मॉक टेस्ट दे रहे हो, क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर रहे हो, तो देखो कि मैं स्पीड को बढ़ाने के लिए यूट्यूब पे तो अब इतनी ट्रिक्स हैं कि इस चीज़ को कैसे सॉल्व करें, तो वो छोटी सी चीज़ सीखो और उसको जब आप मॉक टेस्ट दो, दोगे या प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाओगे तो वहाँ उन ट्रिक्स को अप्लाई करने की कोशिश करो एग्जाम में पहले, ठीक है। सीबीटी वन में कैलकुलेटर अलाउ नहीं होता, तभी तो बोल रही हूँ सीबीटी वन में अलाउ नहीं होता, इसीलिए तो कह रही हूँ कि आप ये, ये जो ट्रिक्स सीखोगे उनको अप्लाई करने की कोशिश करो जब आप क्वेश्चंस प्रैक्टिस करोगे। एक बार हम आज का रिजल्ट देख लेते हैं कि किसने बेटर बेटर आज रिजल्ट दिए हैं, जल्दी आपके आंसर्स करेक्ट भी थे। अच्छा ठीक है, तो सूर्या आज फर्स्ट पर है, अभी मीना और उत्कर्ष कुमार, ठीक है। कल से बिल्कुल अलग नाम दिख रहे हैं मुझे आज। द कश्मीर आप आज थोड़ा सा नीचे चले गए हो और बाकी लोग एस्टेला आप अभी भी आते हैं पर बहुत नीचे हो। अच्छा ये काम करना है आपने, थोड़ा सा इम्प्रूव करना है। मैंने आज देखा कि आप गलतियां बहुत ज्यादा कर रहे थे कि मुझे जल्दी आंसर देना है उसकी वजह से, है ना। और जो टॉप थ्री पर हैं, अभी मीना ने आज बहुत अच्छा रिस्पॉन्स दिया है, तो जो टॉप थ्री पर है कल भी कोशिश करनी है कि आपका नाम टॉप टेन पर ही रहे ऊपर, है ना। और ये नहीं कि तुक्के मारे, किसी ने आंसर ए लिखा है तो ए लिख देते हैं ताकि हमारा नाम लीडर बोर्ड पे ऊपर आ जाए। चलिए हाँ अच्छा चलो, तो कल की क्लास में हम लोग सुपर एलिवेशन वाला टॉपिक डिस्कस करेंगे और हॉरिजॉन्टल अलाइनमेंट में super elevation one of the most important topic है, मतलब यहाँ से भर भर के सवाल आते हैं, ये वो वाला टॉपिक है, ठीक है। तो कल सुबह होगी हमारी आठ बजे क्लास। आज की क्लास में जो भी हमने न्यूमेरिकल सॉल्व किए और जो भी हमने डेरिवेशन देखी, कोई भी डाउट है तो आज की क्लास के ही कमेंट सेक्शन में लिख देना, मैं आपके डाउट का आंसर या कमेंट में कर दूंगी या नेक्स्ट क्लास में कर दूंगी। तो इसी के साथ मैं आज का सेशन एंड करती हूँ और हम लोग मिलेंगे कल सुबह एक बार फिर से आठ बजे। तब तक के लिए thank you everyone and all the very best आपके एग्जाम्स की प्रिपरेशन।